Hello everyone, welcome to GanitAnk. बच्चों बच्चों बच्चों, हम एक और बार मिल रहे हैं GanitAnk पर one shot video के साथ। यस, तो ये क्लास ट्वेल्थ का one shot video है और chapter कौन सा आज Matrices देखने वाले हैं। यस बच्चा लोग, Matrices पूरा एक बार में खत्म करेंगे हम, है ना, क्लास ट्वेल्थ maharashtraboard के लिए स्पेसिफिकली। ठीक है, तो बच्चों जैसे आपको पता है, आपको हर हफ्ते में एक one shot video मैं यहाँ शेयर करने वाला हूँ। हाँ, तो One Shot में सारी चीज़ें डिटेल्ड होगा, चाहे आप पहले बार पढ़ रहे हो, चाहे आप सेकेंड टाइम पढ़ रहे हो, चाहे आप थर्ड टाइम पढ़ रहे हो, ये one shot video आपके बड़े काम आएगा। ये One Shot आपको HSC बोर्ड के लिए भी प्रिपेयर कराएगा, ठीक है, और mhtcet के लिए भी प्रिपेयर कराएगा। ठीक है ना बच्चा लोग। तो आप लोग हम्म, बहुत सारे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर सकते हो। इनफैक्ट जेई के भी कुछ कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे आपके क्लियर हो जाएंगे। तो आज हमारा सेकेंड chapter चल रहा है which is Matrices, जो हम डिस्कस करने वाले हैं। शुरू किया जाए बच्चों विद स्माइल। हाँ, अरे भाई साहब लाइक नहीं किया, कर लो ना, लाइक करने में क्या जा रहा है, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक कर ही दो, है ना, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास ये जाए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया करो, ताकि ऐसे वीडियोस आपको मिलेंगे और आपको या क्या होगा कि नोटिफिकेशंस भी आते रहेंगे। ठीक है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब करते रहिए। चलो तो लिख लीजिए आप लोग, बच्चों लोग जब आप पढ़ रहे हो ना तो साथ साथ में आप पॉज कर करके क्वेश्चंस को खुद सॉल्व करने की कोशिश करिए, अगर आपको ये आता है तो। नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मेरे साथ साथ सॉल्व करिए और फिर पॉज करके फिर खुद से करके देखिए, राइट। क्योंकि मैंने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही यहाँ लेने वाला हूँ, बोर्ड के पीवाईक्यूज ही लेने वाला हूँ, है ना, पीवाईक्यूज ही डिस्कस होने वाले हैं यहाँ पे मोस्टली, और हर टाइप के क्वेश्चंस कवर होंगे, हर टाइप। चलिए लगा लीजिए heading, second number Matrices. First chapter हमने लास्ट वीक में देखा था mathematical logic, one shot में अच्छे से। कभी मिस कर दिया हो आपने तो प्लीज देख लीजिएगा, है ना, पुराना वीडियो जो आपको One Shot आप डालोगे ना, One Shot GanitAnk या One Shot डालोगे लॉजिक वगैरह या प्लेलिस्ट देखोगे आपको मिल जाएगा। तो Matrices chapter है, सबसे पहले तो कितने मार्क्स के लिए आता है सर ये? It comes for six marks in board. Board में छह मार्क का chapter है, मतलब काफी वेटेज रखता है। एमसीक्यूज दो तो पक्के आते हैं, किसी किसी mhtcet exam में तीन भी आ सकते हैं, तो दो तो पक्के हैं। क्या क्या पढ़ना है ये chapter में ना, ज्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, सिर्फ चार कॉन्सेप्ट पे पूरा chapter है। Inverse निकालना मैट्रिक्स का by elementary transformation method, by Adjoint, ये पहली दो मेथड्स है हमारी, राइट। फिर उसी को हम यूज करेंगे to solve system of linear equations, method of inversion और मेथड ऑफ रिडक्शन। ये चार चीजें हमें देखनी है। अगर देखा जाए तो अगर मैंने चार क्वेश्चन अच्छे से कर लिए ना, एक क्वेश्चन इस पे, एक क्वेश्चन इस पे, राइट, एक क्वेश्चन इस पे, एक क्वेश्चन इस पे, तो ये चार एग्जाम्पल्स अगर अच्छे से कर लिए ना हमने, तो हमारा ये chapter खत्म हो जाता है। तो बहुत बड़ा chapter है नहीं, हाँ, बहुत ही छोटा सा, बहुत ही अच्छा सा और छह मार्क बहुत आसान। It is actually a very easy chapter है ना, बहुत इजी लेवल का chapter है ये, मतलब हमारे लिए फ्री के मार्क्स होंगे। ठीक, तो इन सबको हम एक एक करके देखेंगे, इन पे जितने अलग अलग क्वेश्चंस आए हैं बोर्ड्स में वो हम सब यहाँ ट्राई करेंगे। ठीक है बच्चा, चला चला। बिफोर we start कुछ बेसिक्स देखने वाले हैं हम, है ना, मैट्रिसेस के। तो जैसे कि मैट्रिसेस का अलजेब्रा कैसे होता है, तो मैट्रिक्स हम ऐड सब्ट्रैक्ट है ना ये सब कर सकते हैं, पता है हमें, लेकिन उनके ऑर्डर सेम होने चाहिए। ऐड सब्ट्रैक्ट कब होगा, जब they are of same order. Order वगैरह समझते हो ना, इलेवन में पढ़ा है ना बेटा हम लोगों ने, ठीक है। नहीं समझता सर तो आगे देखते रहेंगे हम। फिर अगर मुझे कभी ए स्क्वायर निकालना हो तो ए स्क्वायर क्या होता है, ए इंटू ए होता है। कभी मुझे ए क्यूब निकालना हो तो समझ जाना आपकी ए ए ए तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, या आप ए स्क्वायर इंटू ए भी कह सकते हो, राइट। तो ए का कोई भी पावर निकालना है तो इस तरह होगा। इसके अलावा कभी भी आप कोई भी मैट्रिक्स को आई से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो क्या होगा, सेम मैट्रिक्स। सर आई क्या है, आई का मतलब होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, one zero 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 one zero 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 one. I का मतलब है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, है ना, ठीक है। अगर ऑर्डर थ्री का है तो कभी कभी I three भी लिखते हैं हम, या सिंपली आई भी लिखो तो चलेगा। ऑर्डर टू का भी होता सकता है आई, यस, तो वन जीरो जीरो वन, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे कितने रोज कितने कॉलम्स है, दो रो दो कॉलम, तो टू क्रॉस टू, यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री। तो जब नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल है तो इन्हें क्या कहते हैं हम, स्क्वायर मैट्रिक्स, है ना। ये सारी चीजें जो है आपको समझनी है, है ना, रिवाइज हो रहा है ये सारा, ये जो मैट्रिसेस का, ठीक है। ट्वेल्थ का पोर्शन तो हम आराम से देखेंगे, लेकिन ये सब तो हमें याद है ना, इलेवन में पढ़ा हुआ है डिटर्मिनेंट मैट्रिसेस हम लोगों ने, डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं वो भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। I hope आप सबको डिटर्मिनेंट निकालना आता है, हम उसको ऐसे लिखते हैं, राइट, इसे या फिर ऐसे लिखते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए, राइट। तो हम सबको डिटर्मिनेंट निकालना आता है और determinant is valid only for square matrix, सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर मैट्रिक्स के ही डिटर्मिनेंट निकल सकते हैं, राइट, बाकियों के नहीं निकल सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आप नोट करके रख लो क्योंकि काम आएगी आपके। इसके अलावा सेकंड बेसिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट सा, वो है Elementary Transformation. जैसे कि बच्चों देखो, हमारे पास अगर x इक्वल टू वाई है तो हम add five on both sides कर सकते हैं, है ना, या फिर हम ऐड फाइव के बाद में और माइनस वन भी कर सकते हैं, राइट। ये सारी चीजें कर सकते हैं ना। और ये जो ओरिजिनल इक्वेशन है और ये इक्वेशन है, ये दोनों सेम ही है क्योंकि आपने ऐड किया दोनों तरफ, सब्ट्रैक्ट किया दोनों तरफ, तो ऐसे ही आप Elementary Transformations यहाँ पर मैट्रिसेस के लिए भी कर सकते हो। सिमिलर ट्रांसफॉर्मेशंस आप मैट्रिसेस के लिए भी किया जा सकता है, विद इन रोज और विद इन कॉलम्स, जो भी करेंगे दोनों साइड करेंगे। तो जैसे मैं रोज के लिए करना चाहूँ तो मैं रो, ये इसे कहते हैं हम रो वन, इसे कहते हैं हम row two, right. This is row one, R one, this is row two, row मतलब horizontal line, this is row three. वैसे ही बच्चा कॉलम के बारे में भी आप बात करो तो ये है हमारा पहला कॉलम, ये तीनों एलिमेंट से मिला हुआ, ये है हमारा सेकंड कॉलम, ये है हमारा थर्ड कॉलम, राइट। तो कॉलम और रो, तो हम ना Elementary Transformation कैसे कर सकते हैं, हम कह सकते हैं आर टू मतलब रो टू को चेंज करना है, तो आर टू क्या चेंज करना है, तो लेट से आर टू को मैं आर वन से ऐड कर सकता हूँ। मतलब क्या होगा सर कि ये जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है रो टू के, वो रो वन के एलिमेंट से ऐड हो जाएँगे। जब आपने ये कहा इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ रो टू चेंज हो रहा है, तो रो वन वैसे ही रहेगा, one two minus two, row three भी वैसे ही रहेगा बेटा। अब रो टू कैसे हो रहा है, रो टू रो वन से ऐड हो रहा है, तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स गेट एडेड, राइट। तो minus one will add with one, right. आप डायरेक्ट भी लिख सकते थे। वैसे थ्री किससे ऐड होगा, ऊपर वाला रो वन के एलिमेंट से, करस्पॉन्डिंग जीरो किससे ऐड होगा, ऊपर वाला, तो जीरो और माइनस टू का एडिशन होगा। समझ रहे हो? तो हमारा आंसर आ जाएगा one zero zero two five minus two minus two minus two one, right. आप और भी ऑपरेशंस कर सकते हो, आप रो थ्री को चेंज कर सकते हो, रो थ्री को आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हो टू टाइम्स ऑफ रो वन से, तो जो भी आपको करना है ना आप अकॉर्डिंगली ऑपरेशंस कर सकते हो, and this will be nothing but the same as original matrix, right. ये इंपॉर्टेंट बात है। तो आप कॉलम सर जैसे रो में क्या वैसे कॉलम में भी कर सकते हैं, यस, है ना। तो this are some of the transformations जो आप कर सकते हैं। कॉलम टू को भी आप कॉलम वन के साथ ऐड करा जा सकता है, तो ये कॉलम टू है, ये कॉलम वन है, तो सिर्फ कॉलम टू के एलिमेंट्स चेंज होंगे, है ना, क्योंकि आपने देखा ना कौन चेंज हो रहा है, कॉलम टू चेंज हो रहा है। इस तरह आपको लिखना होता है। आई होप हम सबको छोटे छोटे Elementary Transformation पता है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें लगने वाले हैं, ठीक है। और अगर नहीं पता है तो देखो सीखो, है ना, मैंने क्या बताया आपको, ठीक है, कैसे करेंगे, और आने वाले एग्जाम्पल्स में बताऊँगा कैसे कर रहे हैं हम लोग, ठीक। पूरे chapter को आप आराम से देखोगे ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगा। और तीसरा बेसिक है टाइप्स, कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ Matrices. इसमें सबसे पहला है स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स का मतलब बच्चा नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स जो है वो सेम होने चाहिए, है ना, जितने रोज है उतने ही कॉलम्स होने चाहिए। हाँ, जैसे कि हमने कहा था ना भी, अगर मैंने ये लिखा टू थ्री फोर फाइव, तो देखा आपने रो कितने दो, कॉलम कितने दो, तो ये टू क्रॉस टू, तो this is a square matrix, right. लेकिन अगर वही मैं two three four five six seven कर दूँ तो यहाँ पे नंबर ऑफ रोज कितने दो है और कॉलम्स कितने तीन है, so this is not a square matrix, ठीक है। तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है और ये है, right, this is a square matrix, ये नहीं है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल नहीं है। वैसे ही आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो भी मैंने बताया था ऊपर में, राइट, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो सबको समझ में आ गया क्या होता है, और हमेशा हम आई से डिनोट करते हैं। तो ऑर्डर थ्री का अगर बताना हो तो वन जीरो जीरो, सिर्फ डायगोनल एलिमेंट्स वन होंगे, बाकी सारे एलिमेंट्स जीरो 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 होंगे, राइट। आखिरी वाला वन होगा सर, यस। फिर है ना और भी बहुत सारे मैट्रिक्स होते हैं जो हमें पता होना चाहिए बेटा। डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, सो अगेन डायगोनल मैट्रिक्स का मतलब क्या कि डायगोनल के एलिमेंट्स छोड़ के बाकी सारे जीरो होने चाहिए। तो five zero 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 four zero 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 minus nine कुछ भी हो, तो ये एलिमेंट कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन बाकी non diagonal element should be zero. This is called as diagonal matrix, right. Then there is something called as upper triangular. पता है क्या आप लोगों को बेटा, है ना, upper triangular, lower triangular, right. Upper triangular का मतलब है मैट्रिक्स के डायगोनल के नीचे, लेट से डायगोनल के नीचे वाले एलिमेंट जीरो, सारे ऊपर के एलिमेंट कुछ भी हो सकते हैं। तो दिस इज ऊपर में एक ट्रायंगल बन रहा है ना, यस। तो below diagonal element should be zero, उसे हम कहते हैं upper triangular, below diagonal elements, ठीक है। वैसे ही बेटा लोअर ट्रायंगुलर, देखो जितना बेसिक्स हमें इंपॉर्टेंट है ना वो हम बता रहा हूं मैं यहाँ पे। लोअर ट्रायंगुलर में क्या होगा, डायगोनल के ऊपर के एलिमेंट जीरो होने चाहिए, नीचे कुछ भी हो, राइट। नीचे कुछ भी हुआ तो चल फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ऊपर के एलिमेंट जीरो होने चाहिए। तो अबाउ डायगोनल जीरो मतलब वो लोअर ट्रायंगुलर है। लोअर ट्रायंगुलर, अ, अ, बिलो अगर एलिमेंट जीरो है तो अपर ट्रायंगुलर है, क्योंकि ट्रायंगल ऊपर बन रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ट्रायंगल नीचे बन रहा है, आप देख सकते हो बड़े आराम से, ठीक है। तो बस ये पांच टाइप ऑफ मैट्रिसेस जो हमें चाहिए पता होने चाहिए। आई होप हम सब ये चीज़ें देख कर आए हैं क्लास इलेवेंथ में। अगर आपको नहीं आता है तो एक बार थोड़ा सा क्लास इलेवेंथ ब्रशअप कर लो ना, टेक्स्ट बुक के थ्रू जाओ अगर आपको बहुत डिफिकल्ट लग रहा हो तो। वैसे इस सेशन को आराम से आखिरी तक देखोगे ना तो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं लगेगा, हाँ, कोई चीज़ डिफिकल्ट नहीं लगेगी, बस लास्ट तक जुड़े रहो, आराम से देखते रहो, ठीक है। तो ये हो गए बेसिक्स बेटा तीन टाइप के। अब हम शुरू करते हैं क्लास ट्वेल्थ में जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स है जिसपे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे, ठीक। तो बेसिक्स हो गया, बहुत अच्छे। तो हमारा सबसे पहली चीज है inverse of a matrix. Inverse क्या होता है? अगर मैं टू को वन बाय टू से मल्टीप्लाई करूं तो इनका प्रोडक्ट वन आया, तो टू और वन बाय टू एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल या इनवर्स है। क्या है? टू और वन बाय टू रेसिप्रोकल या इनवर्स है। वैसे ही अगर दो मैट्रिक्स है ए और बी, इनका प्रोडक्ट अगर आया जाता है तो then A and B are said to be inverse of each other. A and B are inverse of each other, मतलब बी को हम इनवर्स ऑफ ए कह सकते हैं और ऐसे लिख सकते हैं, है ना, ए के पावर में माइनस वन लिख सकते हैं। तो बी को हम ए इनवर्स लिख सकते हैं, राइट। और अगर बी को ए इनवर्स लिख दिया तो हमें क्या मिल रहा है वहां पे, देखो ए बी था ना, तो A A inverse equal to I, ऐसा अपने को एक बहुत ही बड़ा बढ़िया रिलेशन मिल रहा है। फिर बताऊं मैं यहाँ पे, तो जब भी दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन हमने किया और वो अगर आई आता है, जब भी दो मैट्रिक्स का हमने मल्टीप्लिकेशन किया और अगर वो आई आता है तो हम उसको इनवर्स कहते हैं। They are inverse of each other. B A का इनवर्स है और ए बी का इनवर्स है, right. They are inverse of each other. Even sir इसका B A equal to I आया तो भी चलेगा, तो अगेन बी इज इनवर्स, तो I can also say A inverse into A equal to I. मतलब ये कि ए इंटू ए इनवर्स भी आई है और ए इनवर्स इंटू ए भी आई है ना, पहले कौन बाद में कौन, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ना, यस, ठीक है। मैट्रिसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
तो आप सब लोगों को समझ में आ रहा है इनवर्स क्या होता है? Yes, two matrices are said to be inverse of each other if their product is equal to I. I का मतलब है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और इनका ऑर्डर सेम होंगे तभी ये सब चीजें पॉसिबल होगी। अच्छा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट है, every square matrix has its corresponding determinant. तो अब matrix is said to be invertible if in, क्या अगर इनवर्स एग्जिस्ट करता है, इन्वर्टिबल है, कब होगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है बेटा जो मैं बता रहा हूँ अभी आपको, प्लीज लिख लेना। A inverse exist only when, only when determinant is equal to non zero, that is अगर वो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हो, है ना, इसको नॉन सिंगुलर कहते हैं, डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब जब भी हमें कोई इनवर्स निकालने कहेगा तो हम पहले उसका डिटर्मिनेंट चेक करेंगे, और अगर वो नॉन जीरो हुआ तभी इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। हाँ, ये नोट नंबर वन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे एक दो दो मार्क्स के एग्जाम्पल आएँगे। और अगर determinant equal to zero then inverse does not exist, ठीक है, इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है। बेटा नोट्स प्लीज लिख लो। हाँ, One Shot देख रहे हो सर, मेरे पास सारी चीजें पहले से, बेटा नहीं है ना, जो जो मैं बता रहा हूँ, जो जो मैं यहाँ ब्लू में बता रहा हूँ, आप सारी चीजें लिखो, क्योंकि हमें बस शॉर्ट में थोड़े से ही नोट्स चाहिए है, राइट। आखिरी दिनों में पंद्रह मिनट में, आधे घंटे में चैप्टर रिवाइज होना चाहिए, और उसके लिए ये जो ब्लू कलर की चीजें है ना, ये हमारे काम आएगी बस, ठीक है, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए मुझको। ओके बेटा, तो आपको इनवर्स क्या होता है समझ में आ रहा है, और इनवर्स एग्जिस्ट कब करता है, जब भी डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होगा। ठीक है सर, बहुत अच्छे। अच्छा, अब हम लोगों को दो मेथड्स होती है इनवर्स निकालने के लिए। कोई भी हमें मैट्रिक्स दिया होगा, हम क्वेश्चन में देखेंगे, ए मैट्रिक्स दिया होगा और बोला रहेगा कि फाइंड करो इनवर्स इसका, ठीक है, ए मैट्रिक्स दिया होगा हमें बच्चों और बोलेंगे फाइंड करो इनवर्स इसका, ए दिया है, फाइंड ए इनवर्स, ऐसे क्वेश्चंस होंगे हमारे। तो हम स्टार्ट कैसे करेंगे, तो हम शुरू ही करेंगे A into A inverse equal to I से। हाँ, हम लोग शुरू ही करेंगे यूजिंग द रिलेशन कि जब भी मैं ए को ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये आई आता है। अब यहाँ पे Elementary Transformation में हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ट्रांसफॉर्म करेंगे ऐड सब्ट्रैक्ट वगैरह करते हुए, ताकि ये ए बन जाए हमारा आई। क्या बन जाए, ए हमारा आई बन जाए। और सेम ट्रांसफॉर्मेशन हम यहाँ पे भी करेंगे तो ये बन जाएगा हमारा बी। ठीक है, ठीक है, तो बेटा ऐसा हो जाएगा, इस पे कुछ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं लगेंगे। ठीक है ना बच्चों, तो यहाँ तक की बात समझ में आ रही है आपके? ओके सर, है ना, बहुत बहुत बढ़िया। चलो तो बहुत अच्छे, तो हमें समझ आ रहा है क्या होना चाहिए। तो ए बन जाना चाहिए हमारा आई और ए इनवर्स वैसा ही रहेगा जब हम रो ट्रांसफॉर्मेशंस कर रहे रहेंगे, राइट। और ये सेम ट्रांसफॉर्मेशन हम यहाँ पे भी करेंगे तो वो नया मैट्रिक्स बनेगा बी। ना I into any matrix is nothing but A inverse will be equal to this new matrix. Sir ये क्या कह रहे हो, कैसे होता है, एग्जाम्पल से समझाओ ना। यस, एग्जाम्पल्स आएँगे बेटा हमारे जब भी हमें बोला जाएगा। बस ये याद रखो कि हमें इससे शुरुआत करना है और फिर ट्रांसफॉर्मेशंस करने हैं ताकि ये आई बने। अच्छा ये आई कैसे बनेगा, तो there is a working rule, ठीक है। आई बनाना ना इसको, यहाँ जो मैट्रिक्स दिया होगा उसको मुझे आई बनाना है, तो हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, तो let us assume, हाँ बच्चों ये वर्किंग रूल देखो ध्यान से। Let's assume कि ए मैट्रिक्स आपको ऐसा दिया हुआ है, राइट। आपको इसे आई बनाना है, मतलब इसको पहले वन बनाओगे फिर बाकी इन दोनों को जीरो बनाओगे। तो हमारा पहला स्टेप होगा हमेशा reduce A one one two one, इसको किस तरह वन बनाओ, डिवाइड करके, ऐड करके, सब्ट्रैक्ट करके, इसको हमेशा वन बनाओ और इस वन की हेल्प से इन दोनों को जीरो बनाओ। तो A two one A three one को जीरो बनाओ, ठीक है। तो हम रो ट्रांसफॉर्मेशन में इसको वन बनाएँगे और इसको जीरो बनाएँगे, मतलब पहला कॉलम हमारा सेटल करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में हम अगले बार इसको वन बनाएँगे, मतलब ए टू टू को वन बनाएँगे और इस वन की हेल्प से हम ऊपर नीचे जीरो बनाएँगे, राइट। तो ऊपर नीचे जीरो बनाएँगे। फिर उसके बाद में हम यहाँ पे वन बनाएँगे और फिर ऊपर, ऊपर के एलिमेंट जीरो करेंगे। तो ये वर्किंग रूल होगा हमारा हमेशा। I am repeating this again, कोई भी मैट्रिक्स दिया हो, एग्जाम्पल्स हम लेंगे अभी आगे, कोई भी मैट्रिक्स दिया हो मेरे बच्चों, कोई भी मैट्रिक्स दिया हो, हमेशा आप जब रो मैट्रिक्स, रो ट्रांसफॉर्मेशंस कर रहे हो, इसको वन और उसकी हेल्प से नीचे के जीरो, डायगोनल एलिमेंट्स को वन फिर ऊपर नीचे के जीरो, इसको वन ऊपर के एलिमेंट जीरो, राइट। तो डायगोनल एलिमेंट्स को, this will be our working rule always, very important. और ये हमेशा काम करेगी हमारे लिए ना, कभी हमको दिक्कत नहीं आएगा इस वाले रूल में, है ना, हमेशा इट विल वर्क। ठीक है बच्चा, ओके। चलो, तो हमको समझ में आ रहा है कि इनवर्स बाय Elementary Transformation कैसे निकाला जाता है। I write down the steps, है ना, Elementary Transformations, ठीक है। तो स्टेप्स क्या होगी, सबसे पहले तो आप डिटर्मिनेंट चेक करोगे, determinant should not be equal to zero, तभी इनवर्स एग्जिस्ट करता है। कोई भी क्वेश्चन हो पहला ये करेंगे, और सेकंड यूज वर्किंग रूल, है ना। तो आप यहाँ से शुरू करोगे A inverse equal to I, अगर आप रो ट्रांसफॉर्मेशंस कर रहे हो तो, और ये वर्किंग रूल लिख के, है ना, will get A inverse equal to B. ठीक है बच्चा, ओके। तो ये वर्किंग रूल लिख के हमें मिल जाएगा। सर एग्जाम्पल से अच्छा समझेगा, यस I know. तो एग्जाम्पल्स ट्राई करते हैं, है ना, विल ट्राई द एग्जाम्पल्स मेरे बच्चा। So let's see first example, और सारे एग्जाम्पल जो होंगे हमारे प्रीवियस ईयर के ही होंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल नंबर वन, तो सबसे पहला एग्जाम्पल जो है हमारा, आप देखो A is equal to, okay, A x equal to I, find x by elementary transformation. X निकालना है, एक्स निकालना है मतलब क्या हुआ, आपने देखा A x equal to I, मतलब ये इनवर्स ही हुए ना एक दूसरे के, एक्स निकालना है मतलब, करेक्ट, राइट। तो हमें समझ में आ गया कि हमें इनवर्स निकालने बोला गया है, ठीक है ना, क्योंकि किसी भी दो मैट्रिक्स का प्रोडक्ट आई आता है, इसका मतलब they are inverse of each other, ठीक है, यस सर। तो सिंस A x equal to I, thus x is equal to A inverse, मतलब मुझे ए इनवर्स निकालना है। तो ये बात समझ में आ गई, दो मार्क का क्वेश्चन है, ये अगर लिखते हो तो बहुत ही अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। अब पहला स्टेप क्या होता है जब इनवर्स निकालना है तो डिटर्मिनेंट निकालो इसका। आई होप आप सबको डिटर्मिनेंट निकालना आता है। वन टू थ्री फोर कैसे निकालते? Cross multiply. Four minus six minus two आया, तो हम समझ गए ना ये नॉन जीरो है, यस। तो देयरफॉर ए इनवर्स एग्जिस्ट, ये दिखाना पड़ेगा आपको, है ना, कि आपका डिटर्मिनेंट जो है वो नॉन जीरो वैल्यू आया है और इसीलिए हम कहते हैं कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, तो सबसे पहले जब भी इनवर्स का क्वेश्चन हो हमारा पहला स्टेप यही होगा कि यार डिटर्मिनेंट जीरो है या नहीं है। अगर जीरो आता सर तो, तो जीरो आता तो कहते हैं हम इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता, we can not find x, उसमें आपको पूरे दो मार्क्स मिल जाते। ठीक है, बाय चांस अगर जीरो आता तो, बट जीरो नहीं आ रहा है मतलब इनवर्स निकालना पड़ेगा। ठीक है, बाय Elementary Transformation बोला है, चलो तो नाउ जब भी Elementary Transformation बोला है तो हम यूज करेंगे using A into A inverse is equal to I. A matrix क्या है यहाँ लिखो, जो भी ए मैट्रिक्स है, तो one two three four, A inverse ऐसे ही, और आई क्या होगा, सेम ऑर्डर का बनाना पड़ेगा, तो यहाँ ऑर्डर कितना है टू क्रॉस टू, तो वन जीरो जीरो वन। ठीक है ना बच्चा, यस। अब फिर बताओ ये स्टेप, हमेशा इसको यूज करना है, है ना, जब भी ट्रांसफॉर्मेशन की बात करी है इसी को यूज करना है, A into A inverse equal to I. ठीक है, तो A into A inverse equal to I कहा आप लोगों ने। अब आपने ए मैट्रिक्स यहाँ रखा, ए इनवर्स वैसे रखा, और आई, आई की जगह जो मैट्रिक्स है वो आएगा one zero zero one, identity matrix same order का, ये टू क्रॉस टू है तो ये भी टू क्रॉस टू आएगा। ठीक, अब मुझे इसको ट्रांसफॉर्म करना है इन सच अ वे कि ये आई बन जाए, ये आई बन जाए मतलब यहाँ वन आना चाहिए, ऑलरेडी वन है, यहाँ जीरो आना चाहिए। अब यहाँ जीरो कैसे लाऊं, रो टू को क्या कहेंगे हम, minus three times of row one. समझ रहे हो क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ मुझे जीरो लाना है, आपको बताया था ना वर्किंग रूल कि अगर ये वन है तो इसको यहाँ जीरो लाना पड़ेगा, राइट। आपको आई बनाना है ना, तो ये वन है, सही है, है ना, ए वन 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 है, यहाँ जीरो लाना है सर, तो यहाँ जीरो लाना है तो इस थ्री को जीरो कैसे बनाऊंगा, तो इस वन की हेल्प से, तो minus three times of this. चलो देखो करके क्या क्या हो रहा है। अब ये रफ में भी कर सकते हो आप। सेकेंड रो चेंज होने वाली है तो first row as it is रहेगा, फर्स्ट रो आप ऐसे ही लिख दो, और जो भी ऑपरेशन हो गया वो दोनों साइड होंगे बेटा, तो फर्स्ट रो इसका भी as it is. Second row हम रफ वर्क करते हैं, तो रो टू का एलिमेंट लेना है three minus three times of row one का एलिमेंट, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट लेना है, तो minus three times of this, तो ये आया जीरो, है ना। ये रफ वर्क है, दिखाने की जरूरत नहीं। वैसे ही रो टू का एलिमेंट ये वाला four minus three times of two, है ना, फोर क्योंकि रो टू है माइनस थ्री टाइम्स ऑफ ये, समझ रहे हो बेटा, तो फोर माइनस सिक्स तो ये आ गया माइनस टू।
चलो बहुत अच्छे है ना, तो ये बात समझ में आई, ये रफ वर्क है, यहाँ दिखाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अच्छा वही चीज आपको यहाँ पे भी करनी है, याद रखना ही है, लोग ये कह, बहुत सारे बच्चे ना यहाँ करके छोड़ देते हैं, यहाँ पे भी करनी है। तो रो टू का एलिमेंट क्या है बेटा, zero minus three times of ऊपर का एलिमेंट, तो यह आपका माइनस थ्री। फिर यहाँ पे रो टू का एलिमेंट क्या है बेटा, one minus three times of ऊपर का एलिमेंट, तो ये आ गया वन, ठीक है। तो ये अपना बहुत अच्छे से बहुत आराम से आपको देखना है, गलतियाँ नहीं करनी है, गलती होने के बहुत चांसेस है। तो ये हो गया हमारा पहला कॉलम। जब भी हम रो ऑपरेशंस कर रहे हैं कॉलम वाइज सेट होते जाएँगे। फर्स्ट कॉलम आ गया, बहुत अच्छे। इनको उसी ऑर्डर में करना है, ये वन और बाकी जीरो, नहीं तो क्या होगा, होगा ही नहीं हमसे सॉल्व। अब यहाँ मुझे वन लाना है बेटा, यहाँ वन कैसे लाऊं सर, यहाँ वन कैसे लाऊं? अब आप यहाँ वन लाने के लिए सीधा डिवाइड कर दो, तो रो टू को हम चेंज करेंगे, row two divide by minus two. जितने भी रो टू के एलिमेंट्स हैं ना, हम उनको क्या करेंगे, चेंज करके row two divide by minus two. चलो यहाँ थोड़ी जगह बनानी पड़ेगी हमको, ठीक है, समझ आ रही है बेटा सबको बातें? ओके चला, तो हमें यहाँ वन लाना था ना यहाँ पे, यस सर। तो हम सिर्फ रो टू को चेंज करें तो रो वन तो वैसे ही रहेगा, तो वन टू वैसे ही रहा, A inverse again row one वैसे ही रहेगा यहाँ पे, तो वन जीरो। अब डिवाइड बाय माइनस टू, तो zero upon minus two it will be zero, minus two upon minus two तो ये वन आ गया sir, this divide by minus two तो ये थ्री बाई टू आ गया सर, और ये वन बाई टू, लेकिन माइनस टू है ना तो माइनस वन बाई टू। समझ रहे हो, इसको डिवाइड बाय माइनस टू किया, इसको डिवाइड बाय माइनस टू किया, रो टू के सारे एलिमेंट्स को ऐसा आ गया। अब ये वन आ गया, अब मुझे इसको जीरो लाना है, राइट। कैसे सर, वन जीरो और ये भी वन और यहाँ जीरो, तो इसको जीरो लाना है मतलब रो वन चेंज करना है, तो रो वन को कैसे चेंज करोगे, row one minus two times of row two, right. तो इसमें ना सिर्फ यही वाला एलिमेंट चेंज आएगा, देखना बराबर, रो वन चेंज हो रहा है ना, तो row two remains as it is, yes. पहले रो को ऐसे रखते लेकिन सेकंड रो तो एज इट इज रहेगा sir. A inverse again second row as it is रहेगा, ठीक है। तो जो भी चेंजेस आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ रो वन में आ रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। अब रो वन में क्या चेंज आ रहा है, तो one minus two times of this, तो one minus two times of this कितना आ रहा है, वन ही आ रहा है sir. Two minus two times of this कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है सर, बहुत अच्छे। अब ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, रो वन का एलिमेंट क्या है बेटा, one minus two times of three by two, ये और ये कैंसिल, देखो कितना आया सॉल्व होके माइनस टू आ गया, करेक्ट। अगेन रो वन का एलिमेंट क्या है, zero minus two times of minus half, तो पूरा सॉल्व होके कितना है, वन आ गया, राइट, अंडरस्टूड ना। देखो ये ऑपरेशंस थोड़ा आराम आराम से भी कर सकते हो, बहुत सारे बच्चों को ये तकलीफ होती है सर हो क्या रहा हो रहा है यहाँ पे, आपको यहाँ क्या दिख रहा है, row one minus two times of row two, row one और ये two times of row two, row one और ये two times of row two, और इनमें सब्ट्रैक्शन करना है, ठीक है। यस सर, अब ये आई हो गया, हाँ बेटा ये आई हो गया, तो I into A inverse minus two into one, three by two into minus one by two, so therefore A inverse is equal to I into anything is, है ना, सेम मैट्रिक्स, यस। तो ऐसा मेरा ये आंसर आता है। This is nothing but x. Sir दो मार्क के लिए इतना कुछ करना पड़ेगा क्या? हाँ बच्चा करना पड़ेगा, राइट। तो सब लोग थोड़े थोड़े स्टेप्स देख रहे हैं, थोड़ा डिफिकल्ट लगाओ तो एक और बार देख लेना, क्योंकि अभी तो ये टू क्रॉस टू का है, अगला हमको थ्री क्रॉस थ्री भी करना पड़ेगा। एक और क्वेश्चन देखेंगे हम। तो यहाँ पे हमें बोला था फाइंड एक्स, हमें समझ में आया एक्स इनवर्स है, समझ में आया ना। तो पहला स्टेप है डिटर्मिनेंट। हमेशा सर डिटर्मिनेंट तो पूछा ही नहीं था, करना पड़ेगा, डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना पड़ेगा। डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तभी इनवर्स एग्जिस्ट करता है, तभी हम आगे बढ़ेंगे, है ना। ध्यान रखना इस बात का, दो मार्क के लिए इतना कुछ करना पड़ेगा। फिर आपने देखा अलग अलग चीजें, ठीक है, यस सर पक्का है ना, यस। तो बहुत बहुत अच्छे। कुछ लोगों को ना वेरीफाई भी करना होता है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको और इसको मल्टीप्लाई करके देख सकते हो आई आता है क्या, because A into A inverse equal to I होता है ना। तो आप चाहो तो इसको और इसको मल्टीप्लाई करके देख सकते हो अगर आपको मल्टीप्लिकेशन आता है तो, बट I am sure कि आंसर करेक्ट है, क्योंकि कोई गलती नहीं की है हमने। फिर, फिर भी अगर आपको देखना हो तो सारी स्टेप्स आप चेक कर सकते हो, ठीक है। चलो तो पहला क्वेश्चन डन, पक्का, ओके सर। तो ये पहला पार्ट है हमारा, है ना, दो मार्क का। और अगर इसी में आपको थ्री क्रॉस थ्री का पूछ लिया जाए तो वो बन जाता है चार मार्क का क्वेश्चन, और इसको पूछने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। This is a star question for me, right. ये बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको पूछा जा सकता है, ठीक है ना बच्चा, यस। तो अगेन फाइंड इनवर्स ही बोला गया है डायरेक्ट, है ना, तो डायरेक्ट फाइंड इनवर्स और यूजिंग रो ट्रांसफॉर्मेशंस बोला गया है, ठीक है सर। पहला स्टेप क्या होगा, डिटर्मिनेंट निकालोगे, है ना, डिटर्मिनेंट निकालना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, हाँ, ऐसा नहीं चलेगा कि नहीं निकाला तो चल जाएगा क्या, नो। मार्क्स काट, अगर मैं चेक करूँ तो मैं तो मार्क्स काट दूँगा। तो कैसे निकालते डिटर्मिनेंट, ये वन, फिर आप इसको रो और इसका कॉलम हटा दो, राइट, तो इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो थ्री और ये जीरो, सो थ्री माइनस जीरो, फिर माइनस ऑफ बीच का एलिमेंट टू, तो इसका रो और इसका कॉलम हटा दिया बेटा आपने, तो क्रॉस मल्टीप्लाई माइनस वन और जीरो, ठीक है, तो ये आया माइनस वन और जीरो, फिर प्लस, फिर माइनस टू क्योंकि अगला एलिमेंट है, तो ये रो और ये कॉलम हट गया, तो ये कितना आया टू और ये, ठीक है। तो अब देखो एलिमेंट कितना हुआ, three plus two minus four, तो it is coming out to be one which is not equal to zero, so therefore A inverse exist करता है, है ना। तो ये आपने बता दिया कि जो डिटरमिनेंट का वैल्यू है वो नॉन जीरो है। अब ये क्या वैल्यू आ रहा है वो भी करेक्ट आना चाहिए, वन आना, वन आया, बहुत अच्छी बात है। बट आपको समझ में आया कि इसका आंसर नॉन जीरो है तभी इनवर्स एग्जिस्ट करता है। हमेशा स्टेप नंबर वन भूलना नहीं, जब भी Elementary Transformation इनवर्स निकालना है, चाहे कोई भी मेथड हो, राइट, इनवर्स निकालना है मतलब इनवर्स एग्जिस्ट करता है या नहीं पहले चेक करना पड़ेगा। जो चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती वो कैसे आप निकालोगे, है कि नहीं? ठीक है, गुड। अब मैं रो ट्रांसफॉर्मेशंस करना चाहता हूँ तो कैसे करूंगा? Using A into A inverse equal to I, ठीक है। तो आप ए के जगह जो मैट्रिक्स दिया वो लिखेंगे बेटा। ए के जगह क्या दिया है? वन टू माइनस टू, ठीक है। फिर minus one three zero zero minus two one. A inverse is equal to I के जगह पे भी आपको यहाँ पे ऑर्डर थ्री है तो one zero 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 one zero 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 one. देखो एकदम ध्यान ध्यान से देखो, है ना बच्चा, एकदम ध्यान ध्यान से देखो, क्योंकि लेंदी लगेगा ये, नहीं तो आपको बहुत टफ लगेगा, नहीं तो ये आपको, है ना, Elementary Transformations, ठीक है। तो एकदम अच्छे से ध्यान से देखना। लास्ट ईयर तो ये डिलीट हो गया था, बच गए थे बहुत सारे बच्चे, राइट, बट इस बार मिलेगा हमको ये क्वेश्चन। हमारा मेथड क्या है मेरे बच्चे? हमारा मेथड है इस एलिमेंट को वन करना, ये तो वन है, अगर नहीं होता तो हम कुछ कर रहे होते, लेकिन ये वन है। अब इस, इन दोनों को जीरो करना है इसी की हेल्प से। अब ये जीरो कैसे करूं? कौन से रो का एलिमेंट है? रो टू। तो रो टू को हम क्या करेंगे, रो वन की हेल्प करो, लो, तो क्या होगा, माइनस वन प्लस वन, तो ऐड कर दें, जीरो हो जाएगा। बस इसी पे फोकस है मेरा, यस। अच्छा इसको कुछ करना है क्या? नहीं, ये ऑलरेडी जीरो है, अगर नहीं होता तो मैं रो थ्री को भी कर रहा होता। इतना इन्फॉर्मेशन ठीक है सर। तो कौन सा चेंज हो रहा है? रो टू। तो आप पहले क्या करो, रो वन लिख लो, वन टू माइनस टू, इधर का भी लिख लो साथ साथ में, वन जीरो जीरो, है ना। रो टू चेंज हो रहा है सर, कैसे हो रहा है रो टू? इन दोनों का एडिशन तो ये जीरो हो गया ना, ऐड कर लो, जीरो हो गया। इन दोनों का एडिशन तो ये फाइव हो गया, इन दोनों का भी एडिशन तो ये माइनस टू हो गया। यहाँ पे भी इन दोनों का एडिशन होगा तो ये वन हो जाएगा, राइट। इन दोनों का एडिशन ये भी वन होगा और ये जीरो होगा। रो थ्री को कुछ किया क्या हमने? नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ आया जीरो जीरो वन। तो are we all getting this कि हमारा पहला कॉलम रेडी है। जब रो ऑपरेशंस करते हो तो कॉलम वाइज आप रेडी हो सकते हो जाते हो, ठीक है। पक्का समझ गए क्या? हम्म, पक्की बात है, पक्का। चलो अब इसको आपको वन करना है। अब थोड़ी बात आएगी हमारी, इसको वन कैसे करूं सर? इसको इसको ऐड करूं क्या? इसको इसको ऐड करोगे ना तो ये सब बदल जाएगा। तो इसको वन करने के लिए सिंपल आप डिवाइड कर लो, तो रो टू को आप फाइव से डिवाइड कर लो, राइट। रो टू को क्या करोगे? फाइव से, ताकि वन हो जाए, राइट। थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा लेकिन हमें करना वही पड़ेगा, ठीक है ना बच्चा। तो one zero zero two minus two, सिर्फ रो टू को हम डिवाइड बाय फाइव करें तो वन आएगा, डिवाइड बाय फाइव करेंगे तो क्या आएगा? माइनस टू बाई फाइव आएगा, ओके, माइनस टू और वन।
ठीक है, माइनस टू और one. A inverse is equal to, इधर भी देखेंगे आप तो फर्स्ट रो वैसे ही, सेकेंड में डिवाइड बाय फाइव तो one by five, one by five, zero, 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 one, सिर्फ सेकेंड रो बदला है, राइट। क्यों बदला सर? डिवाइड बाय फाइव। अच्छा डिवाइड बाय फाइव नहीं करते और कुछ कर सकते थे क्या? अच्छा और भी कुछ कर सकते थे सर, क्या? आप सिर्फ और सिर्फ इन दोनों की हेल्प से कुछ कर सकते थे। चलो एक और तरीका बताता हूँ, है ना, ये थोड़ा टफ लग रहा है किसी को, ये सही था लेकिन अगर टफ लग रहा है तो हम एक और तरीका कर सकते थे। कैसे? आपको बस इसको ऐड नहीं करना है, क्यों? क्योंकि इसको ऐड करोगे तो ये चला जाएगा ना, बट ये फाइव है और ये माइनस टू है, तो कहना है इसे row two plus two times of row three कर लो, क्या कहते हो? तो फाइव देखो एक एक करके अभी थोड़ा आराम से देखो, फर्स्ट रो चेंज नहीं होनी चाहिए तो रो टू ही चेंज होगा। पहला अप्रोच भी सही था बेटा, अब ये थोड़ा अप्रोच चेंज करके थोड़ा और इजी लगने लगेगा शायद आपको। सेकेंड रो चेंज हो रहा है, क्या हो रहा है? सेकेंड रो में आप रो थ्री को ऐड कर रहे हो टू टाइम्स, तो zero plus two times of zero, ये तो जीरो ही होगा। Five plus two times of minus two, है ना, टू टाइम्स ऑफ माइनस टू, तो कितना आया? वन आ गया ना, जस्ट बहुत बढ़िया। तो मुझे वन लाना था, करेक्ट, और विदाउट चेंजिंग दिस लाना था। फिर अगेन यहाँ पे भी आप देखो तो रो टू का एलिमेंट है minus two plus two times of row three का एलिमेंट, ये जीरो हो गया। सर ये ज़्यादा अच्छा है ना, यस। तो ये सारे ट्रिक्स ना आपको समझने चाहिए। रो थ्री को कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं, राइट, यस सर। वैसे इधर साइड देखेंगे आप तो रो वन एज इट इज रहेगा, रो टू को हमने two times of row three add किया है तो वन, रो टू को two times of row three add किया है तो ये भी वन, रो टू को two times of row three add किया है मैंने तो ये टू आया और ये जीरो जीरो वन आया। क्या बेटर लग रहा है? वो डिवाइड बाय फाइव वाला थोड़ा दिक्कत दे देता था, ये इजी लग रहा है ना। आंसर दोनों से सेम आएगा क्योंकि इनवर्स इज ऑलवेज यूनिक, हमेशा जो आंसर है वो सेम होगा। ऐसे नहीं कि किसी ने और स्टेप कुछ और किए, स्टेप्स अलग अलग कर सकते हो लेकिन आंसर हमेशा यूनिक आएगा बच्चा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट, अब ये वन आ गया, ये हमारा स्टेप हो गया। अब इसकी हेल्प से मुझे ऊपर और नीचे क्या करना है, जीरो लाना है। ऊपर जीरो लाना है मतलब रो वन चेंज करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे रो वन चेंज हम? तो रो वन में मैं इसको दो बार सब्ट्रैक्ट करूंगा, R one minus two times R two, इस वन के हेल्प से। वैसे यहाँ माइनस टू है तो मैं इसको दो बार ऐड करूंगा, तो आर थ्री को मैं चेंज करूंगा R three plus two times R two, है ना। आप समझते हो अच्छे से, हम्म? देखो आराम आराम से कि आपने यहाँ वन ले लिया, अब इसके हेल्प से आपको ऊपर भी जीरो लाना है तो टू माइनस टू, तो इसके हेल्प से ना, यस, फिर माइनस टू है तो यहाँ प्लस करेंगे two times of this, correct. अब सारे राइट, आर वन चेंज हो रहा है तो चलिए बना लेते हैं। आर वन कैसे चेंज हो रहा है? आर वन में है ना, R one minus two times of this, तो ये वन आया। ध्यान से देखना है ना, two minus two times of this, तो ये, ये जीरो हो गया, minus two, two times of this, तो ये माइनस टू ही रहा, ठीक है। तो ये रो वन हो गया। अच्छा आप चाहो तो रो वन इधर की भी कर लो ताकि आपका जो कर रहे हो एग्जैक्टली सेम करोगे ना सब जगह। तो आर वन का two times of R two करना है तो वन माइनस ऑफ टू, तो this is minus one, zero minus of two, this is minus two, zero minus of two times of this, तो माइनस फोर। अच्छे से देख लो ना, फिर से बताता हूँ मैं आपको। आर, आर वन चेंज हो रहा है कैसे? आर वन का एलिमेंट है one minus two times of R two का एलिमेंट, ठीक है, तो आप देखो ये माइनस वन आया बराबर। ठीक है, फिर ये zero minus two times of this, zero minus two times of this, ऐसे आ गया हमारा। ठीक है बेटा, ये आर वन हो गया। आर टू चेंज हो रहा है क्या? नहीं, तो R two as it is लिख दो। ठीक है, यहाँ पे भी R two as it is लिख दो। आर थ्री चेंज हो रहा है क्या? यस, आर थ्री को आप टू टाइम्स ऑफ ये ऐड कर रहे हो, तो आर थ्री को आप ऐड किया तो ये तो zero plus two times of zero, minus two plus two times of one, तो ये जीरो हो गया। One plus two times of this, right, R three plus two times of this, तो ये वन ही रहा। यहाँ पे zero plus two times of this, तो ये टू हो गया। Zero plus two times of this, ये भी टू हो गया। One plus two times of this, तो ये फाइव हो गया। देख रहे हो, है ना, वो डिवाइड बाय फाइव से क्या होता है ना, हमारा एडिशन सब्ट्रैक्शन हमें थोड़ा टफ लग जाने लग जाते हैं, तो ये ज्यादा अच्छा अप्रोच था, राइट। यस सर, ठीक है। तो अपना सेकंड कॉलम रेडी, सब लोग समझ रहे हैं ना, दो ऑपरेशन एक साथ कर सकते हो क्योंकि आप यहाँ पे सिर्फ आर टू का हेल्प ले रहे हो दोनों में। ठीक है, दोनों में ऐसी रो का हेल्प ले रहे हो जो खुद चेंज नहीं हो रही है। अब ये हो गया सर, सेकंड कॉलम भी रेडी। अब क्या, थर्ड कॉलम जब हम करेंगे तो पहले इसको वन है ऑलरेडी, फिर इन दोनों को जीरो, तो ये तो ऑलरेडी है। अब सिर्फ रो वन चेंज होगा, तो रो वन को क्या करेंगे हम, आर थ्री की हेल्प से, तो row one plus two times of row three, minus two plus two आना चाहिए ना, तो कर लेते हैं अब। तो पहला row plus two times of row three, तो ये वन ही रहेगा, zero plus two times of this, तो ये जीरो ही रहेगा, minus two plus two times of this, ये जीरो ही रहेगा। और second row third row change नहीं हो रहा है, हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है, राइट। इज इक्वल टू यहाँ पे भी आर वन और two times of R three add होगा, तो आर वन मतलब क्या, minus one plus two times of R three, तो टू टाइम्स ऑफ टू, तो पूरा ऐड होके कितना आया, थ्री आया है। बहुत बढ़िया बेटा। फिर minus two plus two times of this, तो ये टू आया। Minus four plus two times of this, minus four plus two times of this, तो ये सिक्स आ गया। One one two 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 five, ये आई हो गया हमारा, तो हमें मिल गया I into A inverse is equal to three two six one one two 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 five. So therefore A inverse is equal to, answer आ गया three two six one one two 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 five, and this is my answer बच्चा लोग, राइट। तो ऐसा हमने ये आंसर निकाल लिया है ना। तो इट टेक्स टाइम है ना सर, दस मिनट लग गए, पाँच मिनट लग गए, लेकिन चार मार्क का क्वेश्चन है। और हाँ, अगर आपके बोर्ड एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आता है ना, तो आपको इसको आखिरी के लिए छोड़ना चाहिए, क्योंकि यू नेवर नो कि ये जो हमने निकाला है वो सही निकाला है या नहीं, क्योंकि बहुत बार ना इसको रीचेक करने में भी आलस आता है। हाँ, हर स्टेप रीचेक करने में भी बहुत दिक्कत जाती है, और एक जगह भी, भी अपने प्लस माइनस अगर डिफिकल्ट गलत कर दिया ना तो बहुत गड़बड़ हो जाती है। तो मैं तो कहता हूँ कि अगर हो सके तो ये ट्रांसफॉर्मेशन वाले क्वेश्चन को ऑप्शन में छोड़ना चाहिए। ठीक है, तो आप देख लो ये सारी स्टेप्स ना, I will be back in a minute, कर लो।
चलिए ओके, तो अंडरस्टूड है ना। अगर थोड़ा डिफिकल्ट लगता हो सर, हमें बहुत टफ लगता है, तो प्रैक्टिस की ज़रूरत है फिर आपको। आप यही क्वेश्चन एक और बार कर लो, है ना, दो बार कर लो, देखो मैंने कैसे कैसे करा है, है ना, and try to get the answer. So 3 2 6 1 1 2 2 2 5। Sir कैसे चेक करूँ ये आंसर सही है या नहीं है? तो जो ओरिजिनल मैट्रिक्स है ना उससे आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हो, राइट। लेकिन जरूरत नहीं है अभी, ठीक है ना, बहुत टाइम हमने ऑलरेडी दे दिया इसको सॉल्व करने में। So this was our first approach कि how do we solve and get inverse by elementary transformation, और यही सबसे लेंदी अप्रोच है। अब दूसरा अप्रोच है हमारा बाय Adjoint method. Inverse निकालेंगे हम by Adjoint method. Now adjoint क्या होता है सर? तो बेटा Adjoint जो है ना कोई भी मैट्रिक्स का, it is nothing but cofactor matrix जो होता है उसका ट्रांसपोज, राइट। तो कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। अब क्या, तो देखो अगर मैं कहूँ फॉर एग्जाम्पल कोई ए मैट्रिक्स है जिनमें एलिमेंट्स है ए वन वन, मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का है, A one two A one three, A two one A two two A two three, A three one A three two A three three. तो हम इसका कोफैक्टर निकालेंगे, इस एलिमेंट का कोफैक्टर कैसे निकालते हैं, वही माइनर की तरह और फिर प्लस माइनस करना पड़ता है, राइट। कोफैक्टर निकालना भी सिखाता हूँ मैं आपको। तो इसका कोफैक्टर निकाला, वो हमने यहाँ रख दिया, तो कैपिटल ए वन वन जो है उसका कोफैक्टर है। इसका कोफैक्टर निकाला, यहाँ रख दिया, इसका कोफैक्टर निकाला, वो यहाँ रख दिया। तो ये सारे कोफैक्टर निकाले, तो this is cofactor matrix. ये क्या है मेरा कोफैक्टर मैट्रिक्स है। इसका ट्रांसपोज लेंगे हम, ट्रांसपोज मतलब first row becomes first column, देखो first row becomes first column, second row becomes second column, okay, और third row becomes third column. तो ये बन गया adjoint of that matrix. So transpose of cofactor matrix, ठीक है, ये होता है Adjoint. तो लेट अस से हमें Adjoint निकालना अगर आ गया, मैं Adjoint निकाल लिया, तो inverse is said to be, inverse direct formula आप यूज करो, so inverse is equal to one by determinant of A into adjoint of A, ना, Adjoint वाला matrix divide by determinant, that becomes inverse. ये एक फॉर्मूला याद रखना है आपको, ठीक है। तो this is nothing but adjoint use करके Inverse निकालना है ना, डायरेक्ट फॉर्मूला की यूज करना। इसे तो डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए, अगर डिटर्मिनेंट जीरो हो गया तो इन्फिनिटी हो जाएगा ना, राइट। तो हमें पता है Inverse एग्जिस्ट करने के लिए determinant should be non zero, right. यहाँ पे फिर नोट बना सकते हैं, inverse exist only when determinant is non zero. क्यों? क्योंकि जीरो रहा तो देखो डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, तो इन्फिनिटी हो जाएगा, है ना। यस सर। और एक और प्रॉपर्टी आप याद रख सकते हो, एक और property, A into adjoint of A A into adjoint of A is equal to determinant of A into I. बहुत काम आती है बेटा ये प्रॉपर्टी, राइट। दो प्रॉपर्टीज मैं दे रहा हूँ जो आपको ऑब्जेक्टिव के लिए बहुत काम आएगी। कभी-कभी आपको Adjoint ऑफ ए का डिटरमिनेंट निकालने बोलेगा तो directly you can use determinant of A power n minus one. N क्या है सर यहाँ पे, तो एन इज ऑर्डर। जैसे अपने ऊपर में तीन रो तीन कॉलम था तो इसका ऑर्डर कितना हुआ, इसका ऑर्डर हुआ थ्री, क्योंकि तीन रो तीन कॉलम है, राइट। तो ऑर्डर की बात हो गई, समझे। तो ये ऑर्डर होता है एन, ठीक। तो आपको डिटरमिनेंट निकालना है तो आपको पूरा Adjoint निकालने की जरूरत नहीं है, है ना। इसको हम ऑब्जेक्टिव में और देखेंगे क्योंकि इसके क्वेश्चंस हमें ऑब्जेक्टिव के लिए ज़्यादा काम आते हैं, ठीक है। बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, और रट सकते हो तो ये भी रट लेना, राइट। तो बस Adjoint को लेकर इतनी ही बात कि Adjoint मैट्रिक्स निकालो, ये इजी तरीका है। जब भी आपको सिर्फ Inverse निकालना हो तो I would recommend कि यार ये तरीका अच्छा है ना, इसके थ्रू आप निकालिए, ठीक है। अगर आपके पास ऐसा नहीं दिया हो कि भाई बाय ट्रांसफॉर्मेशन, तो गो बाय दिस अप्रोच। हम देखेंगे ना अभी सॉल्व करेंगे तो। अच्छा, before I solve the questions, cofactor क्या होता है सर, एक बार प्लीज बता दो ना प्लीज सर, कोफैक्टर नहीं पता। देखो ये एलिमेंट कौन सा है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो हम इसको क्या करेंगे ना, छुपा देंगे। तो हम कोफैक्टर जब निकालेंगे तो capital A one one, capital A one one minus one power, ये जो रोज और कॉलम्स है ना इनका एडिशन कर लो, ठीक है, जो भी कॉलम और रोज होगा। और फिर अब ये जो बचा हुआ है जिसको हम माइनर कहते हैं, three zero minus two one, right. तो ये देखो माइनस वन का square which is nothing but plus one, और ये सॉल्व कर लिया क्रॉस करके तो ये थ्री आया, तो थ्री बिकम्स इट्स कोफैक्टर। समझे कोफैक्टर कैसे निकालना है? अरे सर ये तो माइनर की तरह ही है। यस, कोफैक्टर और माइनर में एक रिलेशन हो, आपको पता होगा, minus one power I plus J into M I J, मतलब कोफैक्टर और माइनर इक्वल रहेंगे, बस माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है या नहीं करना है वो डिपेंड करता है रो और कॉलम के नंबर का एडिशन। अगर रो और कॉलम के नंबर का एडिशन इवन हुआ तो वो सेम हो गए, राइट। अगर ऑड हो गया तो माइनस से मल्टीप्लाई हो गया। फॉर एग्जाम्पल अब मुझे इस एलिमेंट का निकालना है तो हम ये रो और ये कॉलम हटाएँगे, तो ए वन टू, तो माइनस वन पावर क्या आएगा, इन दोनों वन टू का एडिशन, और जो आगे माइनर आएगा minus one zero zero one. देखो अब माइनस वन का क्यूब हो गया ये, which is nothing but minus one, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये भी माइनस वन, तो कोफैक्टर कितना आ गया वन। माइनर माइनस वन था इसका, लेकिन कोफैक्टर वन आया, राइट। तो माइनर कोफैक्टर, समझ गए। तो ऐसे आप सारे एलिमेंट्स निकालोगे, है ना, अलग अलग अलग, और जो मैट्रिक्स बनाओगे वो होता है हमारा cofactor matrix, A one one, A one two, A one three, है ना, यहाँ लिखोगे, ठीक है। तो ये कोफैक्टर मैट्रिक्स हुआ, और इसका ट्रांसपोज जब लोगे that becomes adjoint of our matrix ना। ट्रांसपोज, ट्रांसपोज लेना नहीं भूलना, बहुत सारे बच्चे गलतियाँ कर देते हैं और फिर वो गलतियाँ जो है ना पूरे मार्क्स हमारे लेके जाती है। तो एवरीवन इज गेटिंग, है ना, हमारे स्टेप्स कैसे होंगे, कैसे हम सॉल्व करेंगे, राइट। तो जब भी हमें Inverse by Adjoint अप्रोच बोला जाए तो हमारे स्टेप्स कैसे होंगे सर, चलिए बताते हैं हम आपको हमारे स्टेप्स कैसे होंगे, राइट। तो स्टेप्स विल बी, ना, स्टेप्स विल बी, सबसे पहला डिटर्मिनेंट पता करो, डिटर्मिनेंट जीरो है या नहीं है, तभी तो इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। Second, find cofactors and cofactor matrix पता कर लेंगे हम लोग। और थर्ड स्टेप, Adjoint पता कर लो, है ना, ट्रांसपोज लेके, और फिर उसके बाद में यूज फॉर्मूला, है ना। तो फोर्थ स्टेप या थर्ड स्टेप में and use A inverse formula which is one by determinant of A into adjoint of A. ठीक है, तो this are the three steps that we are going to follow in each and every question. तो सर पहली स्टेप तो इक्वल वही है जो हमने वहां की थी। हाँ बेटा, एक मार्क तो आपको इनवर्स बोला कि ऐसे ही मिल जाएगा अगर आपने डिटर्मिनेंट निकाला तो। ठीक है, तो तीन मार्क चार मार्क के क्वेश्चंस होते हैं। पक्का मजा आ रहा है आप लोगों को सॉल्व करने में? बच्चा लोग मजा आ रहा है, ईमानदारी से पढ़ाई कर रहे हो, कर रहे हो काम अपना, तो एक बार लाइक शेयर भी कर दो, है ना। फटाफट लाइक नहीं किया हो तो कर लीजिए लाइक, है ना, वीडियो को। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। अगेन ये भी क्वेश्चन जो है पीवाईक्यू है, सारे पीवाईक्यूज ही लिए मैंने। इनवर्स बाय Adjoint method बोला गया है। तो what will be my first step बच्चों? डिटर्मिनेंट निकालना बिना कुछ सोचे। Two minus two four three कर लो, cross multiply six minus of minus eight कितना आया? फोर्टीन। तो ये जीरो है क्या? नॉन जीरो है सर। तो अगर ऐसा है तो हम क्या कहेंगे? इनवर्स एग्जिस्ट करता है, राइट। तो इनवर्स एग्जिस्ट, पहली बात आपने कह दी कि इनवर्स एग्जिस्ट करने लगा। अब जैसे ही इनवर्स एग्जिस्ट करने लगा मेरे बच्चा लोग, तो अब हम क्या करेंगे? अब हम कोफैक्टर्स निकालेंगे, हर एक के कोफैक्टर, ठीक है। यस सर, चार ही एलिमेंट्स है यहाँ पे तो कोई बात नहीं। तो ए वन वन निकलेगा, ए वन टू निकलेगा, ए टू वन निकलेगा और ए टू टू निकलेगा, है ना, ऐसे चार। और इसी तरीके से सजा के रखो, है ना, क्योंकि मतलब कंफ्यूजन नहीं रहेगा फिर हमारा। तो पहले एलिमेंट के रो और कॉलम हटा दो, तो minus one power one plus one, और ये रो और कॉलम हटाया आपने तो क्या बचेगा? सिर्फ थ्री बचेगा। तो आंसर कितना है बेटा? माइनस वन का स्क्वायर, तो ये थ्री आया सर, बहुत अच्छे। वन टू में कैसा होगा? Minus one power one plus two, तो आप देखो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हट गया तो क्या बचा? फोर, तो ये आया माइनस फोर पूरा पूरा। टू वन करोगे तो सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम हटा दो, तो minus one power two plus one into minus two, तो देखो सॉल्व होके कितना आएगा? टू आएगा। यस, क्योंकि ये खुद माइनस वन है, ये भी माइनस टू है, तो प्लस टू हो गया ना। यस सर, टू टू करोगे तो minus one power two plus two, ठीक है। तो यहाँ पे सेकेंड रो सेकेंड कॉलम हटाना पड़ेगा सर हमको, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम हटाया तो टू बचा। Yes, so it is coming out to be positive two. तो आप देख रहे हो कोफैक्टर कैसे निकाल रहा है, एक बार फिर बताऊं, देखो यार आराम आराम से देखो, माइनर्स जैसे निकालते हो वैसे ही निकालना है, है ना। देखो पहला रो पहला कॉलम हटा तो थ्री बचा, लेकिन साथ में ये आएगा माइनस वन पावर जो रो नंबर है और कॉलम नंबर है उसका एडिशन, रो नंबर और कॉलम नंबर का एडिशन, ये स्टेप में दिखाना पड़ेगा आपको, है ना। तो टू वन टू मतलब फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम हटा तो फोर बचा। इसके शॉर्टकट्स भी होते हैं, है ना, कोफैक्टर्स जो निकालने हैं टू क्रॉस टू के, इसका जुगाड़ भी होता है, शॉर्टकट भी होता है, राइट। तो कोफैक्टर मैट्रिक्स क्या हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन ये बोर्ड के लिए हमारे काम के नहीं ना, सीईटी के लिए बताऊँगा मैं सारा। तो कोफैक्टर मैट्रिक्स क्या है बेटा हमारा, थ्री माइनस फोर टू और टू, राइट। तो इसका ट्रांसपोज, तो Adjoint बिकम्स इसका ट्रांसपोज, तो इसका ट्रांसपोज करो, first row becomes first column, second row becomes second column, ठीक है, ओके बेटा, है ना, यस सर, बहुत बहुत बढ़िया। अगर आपको देखना है सब सही किया या नहीं किया टू क्रॉस टू में, तो ये इंटरचेंज होने चाहिए। तो थ्री और टू देखो इंटरचेंज हुए डायगोनल, यस, और यहाँ पे जगह वही रहेगी लेकिन सिर्फ साइन चेंज होना चाहिए इस वाले में, तो ये टू बन जाना चाहिए और ये माइनस फोर बनना चाहिए, ठीक है, यस सर। ये जुगाड़ है हमारा। सर क्या बोला आपने, एक बार फिर बताओ ना। ओके, डायगोनल एलिमेंट्स इंटरचेंज हो जाते हैं ना, दो, दो स्टेप में अगर आप जब ऑब्जेक्टिव करोगे तो interchange diagonal elements, interchange diagonal and sign change non diagonal, right. ये दो स्टेप्स होती है हमारी, है ना, ये मैं आपको बताऊँगा जब ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे रहेंगे आप। तो ये दोनों इंटरचेंज होंगे और ये वही के वही रहेंगे, सिर्फ साइन चेंज होंगे, है ना। वैसे ही देखो इंटरचेंज हो गया, थ्री और टू ऊपर नीचे हो गया और माइनस टू का टू बन गया और फोर का माइनस फोर, बराबर किया मतलब हमने। Adjoint आ गया बेटा। तो now using formula A inverse is equal to one by determinant into adjoint of A. Easy ना ये अप्रोच? यस सर। याद है आपको ऐसा ही टू क्रॉस टू का किया था, वो कितना बड़ा था, डिटर्मिनेंट कितना आया फोर्टीन, तो one by fourteen into adjoint क्या है three two minus four two, and this is inverse that we needed, है ना। तो दिस इज आवर आंसर बेटा, ठीक है, मजा आ गया, गुड। तो ऐसे हमें करना है। टू क्रॉस टू का हमने देखा था बाय Elementary Transformation, वो तो लंबा था, लेकिन ये बड़ा आसान अच्छा निकला, यस बहुत अच्छा निकला बेटा, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखें, यस सर, है ना, इसी पे देखिए, यस, ये क्या बोल रहा है सर, अच्छा ऐसी कोई प्रॉपर्टी थी क्या, yes sir, using a property A into adjoint of A is equal to determinant of A into I, है ना। ये प्रॉपर्टी अगर हम कंपेयर करते हैं तो के क्या है, देखो के, so thus K is equal to determinant of A. बहुत अच्छे, वो प्रॉपर्टी नहीं पता होती तो फिर हमें थोड़ा ना ज़्यादा काम करना पड़ता है, लेकिन हमको प्रॉपर्टी पता है। तो के जो है यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए आना चाहिए, तो ये इसका डिटर्मिनेंट वन टू थ्री फोर का डिटर्मिनेंट क्या होगा, four minus six which is minus two. तो कौन सा आंसर करेक्ट आ गया, तो answer is B. Objective question था ये हमारा बोर्ड के एग्जाम में, राइट, 2014 के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था। तो हमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में सर पूरी स्टेप्स लिखनी होती है क्या, अच्छा इंप्रेशन जाता है जब आप पूरी स्टेप लिखते हो तो। वैसे डायरेक्ट आंसर लिखा तब भी मार्क्स मिलते हैं, ठीक है, यस। तो ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन। अब यस सर, अब ना हम फिफ्थ क्वेश्चन ना इनवर्स निकालते हैं बाय Adjoint. देखो क्वेश्चन में लिखा होता है बाय Adjoint, अगर नहीं लिखा होता तब भी हम कौन सा यूज कर रहे होते हैं, Adjoint. क्यों? ट्रांसफॉर्मेशन बहुत डिफिकल्ट वाला है सर, बहुत बड़ा है sir. Yes you are correct बच्चे, ठीक है, तो हम Adjoint यूज करते हैं। तीन मार्क का ये सवाल है, Elementary Transformation तो चार मार्क के लिए आता है, ठीक है। चलो चलो चलो, है ना, बाय Adjoint बोला है, शुरू करें हमारा काम। पहला स्टेप डिटर्मिनेंट निकालना होता है ना सर। थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट टाइम लगेगा, ठीक है, हमारे पास बहुत टाइम है, डोंट वरी, बस गलती ना करो, है ना, लिखते वक्त गलती ना करो। सो थ्री इंटू ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो five minus four minus two into cross multiplication again five minus four plus six into cross multiplication two minus two, three into one minus two into one plus six into zero. कितना है बेटा ये पूरा मिला के वन आया। तो I can clearly see determinant is non zero, therefore inverse exist करता है, है ना। तो ये आपको बताना पड़ता है ना हमेशा कि इनवर्स एग्जिस्ट करता है, है ना, हमेशा की कहानी है और हमेशा हमें करनी पड़ती है, ठीक है, बहुत बहुत अच्छे। अच्छा, मैं इस ए मैट्रिक्स को ना यहाँ फिर लिखता हूँ ताकि मुझे नीचे दिखता रहे, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आपके पास तो क्वेश्चन रहेगा। तो अभी नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगी, पहला स्टेप हो गया, नेक्स्ट स्टेप इज कोफैक्टर्स निकालना। अब जब मैं कोफैक्टर निकाल रहा हूँ ना बेटा, मैं इसी तरीके से निकालूँगा, मतलब ए वन वन यहाँ, ए वन टू यहाँ, ए वन थ्री यहाँ, ताकि मुझे कंफ्यूजन ना हो, ठीक है, मैंने निकाला कौन सा और कहाँ रखना है, राइट, क्योंकि ऐसे ही लिखना है ना मुझे इसको। वैसे उसके नीचे यहाँ पे ए टू वन ना, ए टू टू और ए टू थ्री, राइट, उन्हीं जगहों पर, क्योंकि ये मैट्रिक्स की तरह ही दिखेगा फिर मुझे। ए थ्री वन, आप भी ऐसे ही करो, इससे क्या होगा ना, आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा, आपको पूरा मैट्रिक्स की तरह दिखेगा कि फर्स्ट रो में कौन कौन से हैं, फर्स्ट रो में ये तीन ही रहेंगे। ए वन वन, तो ए वन वन में क्या होगा, minus one power one plus one, तो आपको यहाँ पे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हटाना है, राइट, और ये आपको करना है, क्रॉस कर लो डायरेक्टली, five minus four, right, five minus four, तो ये आ गया आपका वन, है ना, डायरेक्ट भी कर सकते हो, यस, आता है ना इतना करना, यस सर, तो ये भी वन और ये भी वन, तो ये आंसर बनाया पहला, गुड, वेरी गुड। वन टू, तो माइनस वन के पावर में क्या आएगा, वन प्लस टू आएगा। अच्छा, first row second column one two, ये हटा गया, फाइव माइनस फोर अगेन, ठीक है ना बच्चा, तो ये आ गया आपका five minus four, right, which is nothing but minus one, क्योंकि ये माइनस वन आ रहा है सर। वन थ्री, तो वन थ्री मतलब minus one power one plus three, again first row third column, तो ये क्या हुआ, टू माइनस टू, जीरो हो जाएगा सर, बहुत बहुत बढ़िया, है ना। तो this is how we get our first row of, है ना, मिल गया अपने को फर्स्ट रो ऑफ Adjoint के, मतलब कोफैक्टर्स बेसिकली।
टू वन, तो पहले टू वन का क्या होगा, minus one power two plus one, ठीक है। फिर टू वन मतलब सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम हटाना है, तो ये क्या हुआ देखो टेन माइनस ट्वेल्व, इनमें क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे टेन माइनस ट्वेल्व, अच्छे से देखना है ना, गलती नहीं होनी चाहिए। टू वन, टू मतलब रो नंबर, वन मतलब कॉलम नंबर, तो ये टेन और ये माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आ गया अपना टेन माइनस ट्वेल्व। स्टेप्स दिखाओगे अच्छा लगेगा। तो ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, पूरा मिला के कितना आया, टू आ गया sir. Two two second row second column, तो पहले तो minus one power two plus two, ठीक है। ये देखो क्रॉस मल्टीप्लाई फिफ्टीन और ये ट्वेल्व, तो फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आ गया वन, ये आ गया आपका थ्री, तो पूरा क्या आया, थ्री आया सर। ना समझ में आ रही है ना सबको बात? अरे ठीक है, थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है क्या, लेकिन ये Elementary Transformation से ये अच्छा है ना, बहुत अच्छा है। टू थ्री, तो minus one power two plus three, right, क्योंकि इसका टू और थ्री रो नंबर और कॉलम नंबर है, हमेशा पहला रो नंबर और बाद में कॉलम नंबर। तो ये क्या हुआ, सिक्स माइनस फोर, ठीक है, यस सर। तो यहाँ आ गया सिक्स माइनस फोर। जैसे मैं दिखा रहा हूँ एग्जैक्टली ऐसे ही दिखाओगे तब भी पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो ये हो गया minus one power five which is minus one, और ये आ गया टू, तो ये पूरा पूरा माइनस टू। अब थ्री वन, थ्री वन मतलब बेटा minus one power three plus one, third row first column गया, तो ये फोर और ये माइनस सिक्स, ठीक है, फोर और माइनस सिक्स आ जाएगा सर। तो यहाँ आ गया आपका फोर और माइनस सिक्स, तो सॉल्व करोगे आप तो ये पूरा माइनस टू आ गया, ठीक है ना, ओके। वैसे थ्री टू, तो minus one power three plus two, तो थर्ड रो सेकेंड कॉलम, तो कितना हुआ सिक्स माइनस सिक्स, जीरो आ गया सर, ठीक है, है ना। तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं सिक्स माइनस सिक्स और ये पूरा पूरा हो गया जीरो। अब ये आ गया आपका minus one power three plus three, minus one power three plus three, third row third column, तो ये क्या हुआ थ्री माइनस टू, है ना, करेक्ट, थ्री माइनस टू, तो दिस इज नथिंग बट पूरा माइनस वन पावर सिक्स, तो वन आ गया सर। सबके कोफैक्टर्स देख लिए है ना अच्छे से, राइट, ये है, ये है, ये है, हाँ ये है, ये है, यहाँ पे ये है ना, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं, राइट। तो हमारा कोफैक्टर मैट्रिक्स अब बहुत आसानी से हम लिख सकते हैं। सो धस है ना, कोफैक्टर मैट्रिक्स इज, कोफैक्टर्स से जो मैट्रिक्स बना ना उसको लिखो आप। तो अभी हमें सोचना नहीं है, देखो पहले रो में यही आएगा ना आपके जो पहले लिखे आपने माइनस वन वन जीरो, इसलिए मैं कह रहा था उसी फैशन में निकालो उसको। नेक्स्ट पे क्या आएगा two three minus two, next में माइनस टू जीरो वन। समझ में आई बात आपको? यस सर ना, this is how our cofactor matrix would be. So now using अच्छा पहले तो Adjoint निकालना पड़ेगा सर, यस। तो Adjoint ऑफ ए नहीं निकाला ना, तो Adjoint ऑफ ए मतलब पहला रो बन गया पहला कॉलम, सेकेंड रो बन गया second column, and third row बन गया third column. So now using formula A inverse is equal to 1 by determinant into Adjoint of A, correct? तो 1 बाय डिटर्मिनेंट, तो डिटर्मिनेंट कितना आया था, 1 ही आया था, तो 1 2 minus 2 minus 1 3 0 0 minus 2 1, right? तो I can say now 1 by 1 तो 1 ही होता है, तो A inverse is equal to 1 2 minus 2 minus 1 3 0 0 minus 2 1. This is my answer. ठीक है, तो सबको समझ में आई स्टेप्स? मैं एक बार फिर रिकॉल करूँ क्या क्या किया हमने। पहला स्टेप है कि हम डिटर्मिनेंट निकाल रहे हैं और डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आया। फिर कोफैक्टर्स निकालने हैं, और कोफैक्टर्स भी कैसे अरेंज किया देखा आपने, पहले रो में वही तीन एलिमेंट जो हमारे आंसर में आने वाले हैं, तो A one one, A one two, A one three. तो कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाला, फिर अपने Adjoint के लिए ट्रांसपोज करना होता है, and we got using our formula. ठीक, यस। किसी ने ध्यान दिया क्या जो मैंने क्वेश्चंस लिए हैं ये एग्जैक्टली हमारा पहले जो हमने Elementary Transformation से निकाला ना वही था, 3 2 6 1 1 2 2 2 5। देखो अगर मैं थोड़ा ऊपर लेके जाता हूँ, जस्ट सी, है ना, यस सर, है ना, आप बोलोगे यस सर, मैंने आज के एग्जाम्पल्स ऐसे ही लिए हैं। देखो इसका आंसर यही था, देखो 3 2 6 1 1 2 2 2 5, तो जो क्वेश्चन था वो हमारा आंसर बन गया। उल्टा कर दिया ना हमने, यहाँ का क्वेश्चन वहाँ का आंसर, एग्जाम में ऐसे करते हैं। तो 1 2 माइनस 2 माइनस 1 3 0 याद रखना आप, देखो यही आंसर है क्या अभी अपना, है ना। तो 1 2, यस देखना 1 2 माइनस 2 माइनस 1 3 0, ऐसे ही आंसर आया क्या, देखा 1 2 माइनस 2 माइनस 1 3 0 0 माइनस 2 1, एग्जैक्टली ना। मैं, मैंने देखा वो क्वेश्चंस बोर्ड में ही ऐसे आया कि जिस एक का आंसर दूसरे का क्वेश्चन बन गया। बोर्ड वाले बड़े चालाक होते हैं, है ना, इसका निकाल Inverse, चल उल्टा कर दे। यस, तो ये हमारे पहले दो क्वेश्चंस जो Inverse निकालने पर होते हैं, और अब इन्हीं का यूज करेंगे हम टू सॉल्व लीनियर इक्वेशंस, है ना। कैसे क्या क्विकली देख ले। तो हमारे पास तीन इक्वेशंस दिए होंगे और यहाँ पे ये एक्स वाई जेड जो है ये निकालना है। सॉल्व करना मतलब एक्स वाई जेड निकालना। तो ये जो A one B one C one है ना, इन्हें कहते हैं कोफिशिएंट्स। तो ये जो सारे कोफिशिएंट्स है बेटा, इनका हम एक मैट्रिक्स बनाएँगे capital A, it will be called as coefficient matrix. पहले के कोफिशिएंट हमेशा एक्स का कोफिशिएंट पहले, फिर वाई का और फिर जेड का, फिर सेकंड इक्वेशन में भी वैसे ही और थर्ड में भी वैसे ही। तो ये हमारा कोफिशिएंट मैट्रिक्स हुआ। क्या हुआ? Coefficient matrix. वैसे बेटा ये जो एक्स वाई जेड है वेरिएबल है, तो इसको हम कैपिटल एक्स में दिखाएँगे और इसको ऐसे वन कॉलम में बताएँगे। ये सारे कांस्टेंट है तो कांस्टेंट वाले को हम बी कहेंगे।
तो D one, D two, D three. So thus this three equations can be written as, इसको मैंने पहले कोफिशिएंट मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखा, फिर एक्स वाई जेड वाला और फिर ये कांस्टेंट वाला। जैसे मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, आपको पता है ना कैसे मल्टीप्लाई होता है। देखो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो ऐसा होगा ना, A one X plus B one Y plus C one Z is equal to D one. देखो ये इक्वेशन बन जाती है। I am again repeating this. Multiplication कैसे होता है, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होता है, तो ए वन एक्स आया ना ये, प्लस बी वन वाई आया ना ये, प्लस सी वन जेड आया ना ये, इक्वल टू डी वन, राइट। ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, वैसे ही सेकेंड रो को और वैसे ही थर्ड रो को। तो हमेशा जब भी इक्वेशन दी हो तो आप A x equal to B के फॉर्म में ही करोगे, राइट। अब मुझे यहाँ से क्या निकालना है, एक्स वाई जेड निकालना है, तो आप समझ गए होंगे एक्स मतलब इनवर्स निकालना है ना आपको, राइट। तो यस सर, सो अगर मैं अब इसको सॉल्व करूँ, देखो A x equal to B, ठीक है, तो अब मुझे एक्स निकालना है यहाँ पे, क्योंकि एक्स वाई जेड निकालना है, तो let us say I multiply both sides by A inverse. अब प्री मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, तो ये ए इनवर्स पहले आ गया, तो A inverse into A x is equal to A inverse into B. समझ गए? यस सर, समझ रहा है। ए इनवर्स इंटू ए कितना होता है बेटा, आई। तो therefore x is nothing but A inverse into B. तो बी तो दिया है सर, तो हमारा पूरा काम बन गया इनवर्स निकालना, राइट। तो इन इक्वेशंस को सॉल्व करने का मतलब है हमें इस इनवर्स को निकालना पड़ेगा। This is called as, in equation को सॉल्व करने की पहली मेथड है मेथड ऑफ इन्वर्जन, जहां पे आप ऐसे इनवर्स निकाल रहे हो, राइट। तो देर आर टू मेथड जिनके थ्रू हम ये सॉल्व करने वाले हैं, और ये मैं पहला मेथड बता रहा था आपको। शुड आई रिपीट? सब लोग क्या मैं रिपीट करूं? जब भी एग्जाम्पल से आपको और अच्छा समझ में आता है हमेशा, आपको पता चल गई होगी ये बात। जब भी इक्वेशंस दी हो हमें, जब भी इक्वेशंस दी हो हमें, तो हम पहली क्या करेंगे, उनको A x equal to B के फॉर्म में लिखेंगे। ए मतलब कोफिशिएंट वाला मैट्रिक्स, सारे कोफिशिएंट्स को इकट्ठा कर लो। एक्स मतलब एक्स वाई जेड, और जो बी है वो है D one D two D three. A x equal to B के फॉर्म में लिखा आपने, ठीक है, और उसको सॉल्व करके गए तो x becomes A inverse B. तो इनवर्स निकालना है, और इनवर्स कैसे निकालो, तो बाय ट्रांसफॉर्मेशन निकाल सकते हो, बाय Adjoint. कौन सा निकालोगे? Yes, you should prefer adjoint approach. क्यों? देखा ना आपने, वो ज़्यादा इजी है, ज़्यादा रिलायबल है, गलतियां कम होती है, ठीक है। तो this is called as method of inversion बच्चों। चलिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं sir. Yes, let's see an example so that we can understand it better. देखो ये पहली इक्वेशन है, दूसरी इक्वेशन है और तीसरी इक्वेशन है, और ये अच्छा इसलिए होता है कि जो भी आंसर आए वो इसको सेटिस्फाई भी करने चाहिए, तो वी कैन इजीली चेक कि हमारा आंसर सही है या नहीं। तो पहला इक्वेशन, दूसरा इक्वेशन, तीसरा इक्वेशन। तो बेटा कोफिशिएंट्स का मैट्रिक्स बना ले एक। तो हियर A will be equal to, पहले x का कोफिशिएंट, y का कोफिशिएंट और z का, देखो वन माइनस वन वन, इसमें आप देखोगे टू वन माइनस थ्री, इसमें देखोगे तो वन वन वन, ये हमारा a बन गया। X तो हमेशा क्या होगा, हमेशा ऐसे ही होगा। और b matrix क्या होगा, तो जो भी कांस्टेंट्स, यहाँ फोर है, यहाँ है ही नहीं तो जीरो, और यहाँ टू है, तो फोर जीरो टू, सही है। So now using A X is equal to B, है ना, so therefore X will be equal to, सारी स्टेप्स दिखाने की जरूरत नहीं है, ए इनवर्स बी। तो एक्स क्या होगा, ए इनवर्स बी होगा, और ए ये है जिसका मुझे इनवर्स निकालना है। Should I repeat this, है ना। ये देखो यहाँ कोफिशिएंट्स क्या है बेटा, एक्स वाई जेड के वन माइनस वन वन, तो ये आ गया पहला, ये two one minus three, two one minus three आ गया, वन वन वन, एक्स और बी तो समझ गए होंगे आप। तो using this A X equal to B and thus we can say कि X is A inverse B. तो हमें इन्वर्जन बुलाए ना, तो इनवर्स निकालना पड़ेगा। ए मैट्रिक्स मेरे पास है बेटा, तो इनवर्स निकालना है। How do I find inverse? सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकालोगे, यस डिटर्मिनेंट निकालना पड़ेगा सबसे पहले, है ना, कर ले, ठीक है, सब लोग निकाल सकते हो। तो one into cross multiply one और माइनस ऑफ माइनस, तो वन प्लस थ्री हो गया सर, माइनस ऑफ माइनस देखो, फिर again cross multiply two minus of minus तो प्लस थ्री हो गया सर ये भी, ठीक है, फिर plus one two minus one, ठीक है, बहुत बहुत अच्छे। देखो ये कितना हुआ, four plus five plus one, तो this is nothing but ten. Determinant इसका टेन आया है, मतलब determinant is non zero, therefore A inverse exist. पहली बात हमने कर ली इनवर्स निकालते वक्त की कहानी पहली हमारी। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, कोफैक्टर्स निकालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैं ट्रांसफॉर्मेशन नहीं यूज करना चाहता। हाँ, ट्रांसफॉर्मेशन टफ होता है सर, यस। तो हम कोफैक्टर्स निकालेंगे। ए वन वन का cofactor mine minus one power one plus one, है ना, वन वन, समझ गए थे ना अभी आपने क्या किया था, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हटा दो तो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो वन प्लस थ्री मतलब फोर आ गया सर, यस। तो यहाँ पे आ गया फोर, तो ये सॉल्व होके कितना हुआ बेटा, तो ये सॉल्व होके आया हमारा फोर, बहुत अच्छे। ए वन टू, है ना, फर्स्ट रो का हमेशा ऐसे ही कर लो आप, है ना, तीनों एलिमेंट्स लेंदी है लेकिन करना तो पड़ेगा ना। फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम हटाना है, तो टू और ये प्लस थ्री, तो फाइव आ जाएगा सर। तो माइनस वन पावर थ्री मतलब माइनस वन, तो ये पूरा पूरा माइनस फाइव आ गया। फिर ए वन थ्री, तो minus one power one plus three. Patience रखना पड़ता है सॉल्व करते हो, कितना पेशेंस रखना पड़ता है देखो, टू माइनस वन वन हो गया सर, बहुत बढ़िया। तो ये पूरा पूरा वन आ गया सर, बहुत बहुत अच्छे। तो फर्स्ट रो आ गया हमारा कोफैक्टर मैट्रिक्स का, है ना, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। Minus one power two plus one, second row first column हटा दो, तो माइनस वन माइनस वन, तो माइनस टू हो गया ये।
तो माइनस वन का क्यूब था ये पूरा, माइनस वन और माइनस टू, तो ये हो गया टू। ए टू टू, तो यहाँ क्या आएगा, minus one power two plus two. तो अब मुझे सेकेंड रो सेकेंड कॉलम हटाना है, one minus one sir zero आ रहा है ये, ठीक है, ओके, तो ये जीरो हो गया। फिर उसके बाद में A two three, second row third column, तो आपका पहले आएगा minus one power two plus three, right, तो सेकेंड रो थर्ड कॉलम, तो वन माइनस ऑफ माइनस तो प्लस हो जाएगा सर, यस, ठीक है, तो यस सर, तो वन प्लस वन तो ये टू हो गया, तो ये पूरा पूरा कितना आया, माइनस टू हो गया, राइट, ये जीरो हो गया। तो हमारा सेकेंड रो भी खत्म यहाँ पे। अब third row, third row first column, तो minus one power three plus one. Sir इतना करना पड़ता है क्या? हाँ बेटा हाँ, चाहिए कि नहीं तीन मार्क्स? तो ये थ्री हो गया, ये माइनस वन हो गया, तो ये टू आ गया ना। सर आप कैलकुलेशन तो बड़ा फास्ट करते हो, कोई नहीं, आप आराम आराम से करो, है ना, कोई दिक्कत थोड़ी है, आप अगर आप आराम से करोगे तो। थ्री टू थर्ड रो है ना, सेकेंड कॉलम, तो minus three minus two minus five हो जाएगा, तो minus one power three plus two into minus five, तो ये भी माइनस और ये भी माइनस, तो ये हो गया प्लस फाइव। और लास्टली थ्री थ्री, तो minus one power three plus three, ये लिखना पड़ेगा आपको ऐसे ही, थर्ड रो थर्ड ये तो वन प्लस टू, तो ये थ्री हो गया, करेक्ट, ठीक है। तो ये पूरा पूरा आंसर कितना आया, थ्री आया सर। चलिए, तो हमारा कोफैक्टर मैट्रिक्स क्या हुआ, cofactor matrix will be equal to, देखो आपका कोफैक्टर मैट्रिक्स का पहला रो फोर माइनस फाइव वन, फिर two zero minus two, two five three, ये अपना कोफैक्टर मैट्रिक्स हो गया। तो हमें Adjoint निकालना पड़ेगा ना, यस सर, Adjoint निकालना है, मतलब क्या करना है, इसका ट्रांसपोज फोर माइनस फाइव वन, ठीक है, two zero minus two and two five three, समझे ना। पहला रो बन गया हमारा पहला कॉलम, चेक करते रहना हमेशा। सेकेंड रो बन गया हमारा सेकेंड कॉलम, थर्ड रो बन गया हमारा third column. So now inverse is equal to one by determinant of A into adjoint of A, right, ये है ना हमारा इनवर्स, यस। सो डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना था, टेन इंटू Adjoint, तो four two two minus five zero five one minus two three. क्या हमारा आंसर हो गया यहाँ पे? नहीं, हमें इनवर्स नहीं निकालना था इस बार, एक्स निकालना था, है ना। तो यस सर, तो एक्स कैसे निकालते हैं, A inverse into B, B क्या है सर, फोर जीरो टू, सॉल्व करना पड़ेगा, अभी भी काम बचा है sir, yes yes yes, right. So now last thing, now using x is equal to A inverse B, तो ए इनवर्स जो आया था वो लिख दो अब यहाँ पे, one by ten four two two minus five zero five one minus two three, और बी कितना था, फोर जीरो टू।
ठीक है, अब इनमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है पता है आपको? यस, ये इसको मल्टीप्लाई करेगा, है ना। कैसे करते हैं सर, चलो एक एक करके करें। तो वन बाय टेन पहला हो जाएगा, पहला एलिमेंट पहले एलिमेंट के साथ, तो फोर इंटू फोर प्लस दूसरा एलिमेंट दूसरे एलिमेंट के साथ, तो टू इंटू जीरो, तीसरा एलिमेंट तीसरे के साथ, तो प्लस टू इंटू टू। ठीक है, फिर वैसे ही आप सेकंड रो के लिए करोगे तो माइनस फाइव यहाँ का, यहाँ के पहले एलिमेंट के साथ, तो फोर के साथ, zero into zero plus five into two. फिर अगेन वन जो है फोर के साथ आएगा बेटा, बीच में माइनस टू इंटू जीरो हो गया और थ्री इंटू दिस। ठीक है, यस सर, ये एडिशन वगैरह कर लो। अब क्या आ रहा है देखो, तो one by ten, sixteen plus four, ये कितना आया ट्वेंटी, ये कितना हुआ माइनस ट्वेंटी, तो ये पूरा पूरा माइनस टेन। एडिशन करना है ना इसको, फोर जीरो और सिक्स, तो ये टेन आया। ठीक है, वन बाई टेन अंदर चला गया, तो ये कितना आ जाएगा देखो, two minus one one, so this is nothing but x which is x y z, right. So therefore x का वैल्यू इज टू, वाई का वैल्यू कंपेयर करो, है ना, पहला एक्स है तो यहाँ पहला वाई का वन और जेड का, वाई का माइनस वन और जेड का वन। ठीक है, दिस इज आवर आंसर। समझे कितना काम करना है? हम्म, एक बार देखें आराम से फिर से। ठीक है, है ना। तो सर हमें पता था कि x is equal to A inverse B तक होना चाहिए। इनवर्स निकालना मुझे आता है क्योंकि अभी अभी सीखा है मैंने, तो आप इनवर्स निकाल लो कोफैक्टर्स वगैरह लगा के। इनवर्स निकाला हमने, अब इसके बाद हमें उसको यूज करना है टू गेट एक्स। तो x is equal to A inverse B, यहाँ मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, और मल्टीप्लाई करके, है ना, देखा आपने मल्टीप्लिकेशन कैसे हो रहा है, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू आ गई। बाई चांस आपको कंफर्म करना हो तो you can confirm by putting values in the equation जो हमारी थी, हाँ, टू माइनस वन और वन सेटिस्फाई करता है क्या, देख लो ना, टू माइनस वन और वन सेटिस्फाई करता है क्या, टू माइनस वन और वन सेटिस्फाई करता है क्या, ठीक है, तो देख सकते हो आप, करता है सर। ओके वेरी गुड, क्योंकि वो आंसर है तो सेटिस्फाई करना चाहिए ना इक्वेशंस को, समझे। तो this is how you do method of inversion से प्रॉब्लम्स ऐसे किए जाते हैं। ठीक है बेटा, यस। सो ये हमारा पहला अप्रोच हुआ, है ना। There is one more approach which is called as method of reduction. अब मेथड ऑफ रिडक्शन क्या करता है, अब ये नाम ही बता रहा है आपको कि आपको कुछ ऑपरेशंस करने हैं सुटेबल रो ट्रांसफॉर्मेशंस के, and reduce to upper triangular और लोअर ट्रायंगुलर। मतलब क्या, जैसे हम Elementary Transformation करते थे ना, तो हम क्या करेंगे, वन जीरो जीरो लाने की कोशिश करेंगे, राइट, यहाँ जीरो लाने की कोशिश करेंगे, मतलब किसी एक रो में दो जीरो, किसी एक रो में एक जीरो लाने की कोशिश करेंगे, है ना, किसी एक रो में दो जीरो और किसी एक रो में एक जीरो, स्टेप्स बनाने की कोशिश करेंगे बाय बाय Elementary Transformations.
ठीक है, तो ऐसे करने से भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं और इसे कहते हैं मेथड ऑफ रिडक्शन। सर कैसे, देखिए एक बार, एक बार देख लेते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छा समझता है हम लोगों को। चलो यहाँ पे सबसे पहले ए मैट्रिक्स क्या होगा मेरे बच्चों, कोफिशिएंट है ना, A is equal to one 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 पहला, सेकंड थ्री माइनस वन थ्री और थर्ड फाइव फाइव माइनस फोर, ठीक है, ए आ गया ये। फिर इसके बाद सर एक्स तो पता ही है हमको, है ना, एक्स वाई जेड हमेशा वही रहेगा, और बी मैट्रिक्स, तो B matrix will be six six और थ्री, तो सिक्स सिक्स और three, this will be my B matrix. समझ गए बच्चा, बहुत बहुत बढ़िया। So now using A X equal to B, ये भी A X equal to B के ही फॉर्म में जाएगा, लेकिन इसमें Inverse नहीं निकालना है। ए की जगह आप रखोगे यहाँ पे वन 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 जो भी हमारा था, three minus one three, okay, five five minus four. बार बार चेक करना चाहिए हमको कि भाई सही कर रहे हैं कि नहीं। ये X Y Z, X Y Z को एक्स ऐसे ही रखते हैं अभी, X is equal to B matrix है सिक्स सिक्स थ्री। अब मैं यहाँ क्या करूंगा, किसी तरह है ना, जैसे यहाँ वन है तो इन दोनों को जीरो लाने की कोशिश करूंगा। वही जो Elementary Transformation हम करते थे, पूरा नहीं करना है, बस आपको है ना यहाँ दो जीरो लेके आ गए, यहाँ एक जीरो लेके आ गया, बस उतना इनफ है, राइट। किसी भी एक रो में एक जीरो और दूसरे रो में है ना दो जीरो, ऐसे लाना है आपको। चलो देखते हैं कैसे क्या हो रहा है, ठीक है बेटा। तो मैं यहाँ पे जीरो लाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो कैसे आएगा ये जीरो, देखो तो ये सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा ना, तो रो टू को मैं रो वन से three times of row one subtract करता हूँ, जैसे हम लोगों ने Elementary Transformation में किया था, और जो भी कर रहे हैं हम सब जगह करेंगे। इसको थ्री टाइम्स किया, ठीक है, तो सिर्फ रो टू चेंज हो रहा है, तो row one will remain as it is. Row two में क्या हो रहा है, three minus three times of this, तो which is zero, minus one minus three times of this which is minus four, this is three minus, देख रहे हो ना थ्री टाइम्स, तो अगेन जीरो, और ये हो गया फाइव फाइव माइनस फोर। समझी बात आप सब लोगों को, five five minus four, row three तो चेंज हो नहीं रहा ना सर, कैसे किया, देखो ना मैं यहाँ पे जीरो लाने की कोशिश कर रहा था, तो जीरो कैसे लाएंगे आप, जैसे हमने Elementary Transformation में किया था, है ना, स्टार्टिंग में किया था, three minus three times of this, तो R two minus three times of R one, तो जो भी कर रहे हैं सबके साथ करें, ठीक है। अच्छा, जो हो रहा है वो इस साइड भी होगा, तो रो वन में कोई चेंज नहीं है, रो टू में क्या हो रहा है, six minus three times of this, तो six minus three times of first row का, which is nothing but minus twelve, ठीक है। ओके, तो ये पूरा पूरा माइनस ट्वेल्व हो गया और ये थ्री रह गया। ओके बेटा, रो टू चेंज हुआ ना बराबर, हर जगह रो टू चेंज होना चाहिए। अब मुझे एक और जगह जीरो लाना है कहीं पे भी, तो क्या मैं यहाँ जीरो ला सकता हूँ, कैसे, तो रो थ्री को मैं चेंज करूंगा कैसे, row three minus five times of row one, है ना, यस और नो, यस सर ना, five times of row one, correct sir. चलो अब करते हैं, तो रो थ्री चेंज हो रहा है तो row one remains same, row two remains same, row three five minus five times of this तो जीरो आ गया, राइट। यहाँ पे भी five minus five times of this zero आ गया, minus four minus five times of this minus nine आ गया। X is equal to, again यहाँ पर भी आपको वही करना है बेटा कि फर्स्ट रो कुछ नहीं होगा, सेकंड रो कुछ नहीं होगा, थर्ड रो में क्या बोला गया है, R three minus five times of R one, R three minus five times of, ठीक है, तो थ्री माइनस थर्टी तो कितना हुआ, माइनस ट्वेंटी सेवन हो गया, ठीक है, ओके ना, कैलकुलेशंस करना पड़ेगा ना ठीक से, हम्म, करते रहो, है ना, अच्छे से करते रहो। ओके सर, ये हो गया। अब आपको और सॉल्व नहीं करना है, अब आप क्या करो, फिर से इक्वेशंस लिखना स्टार्ट करो। रिडक्शन का मतलब यही हो गया, किसी एक रो में दो जीरोस आ गए, किसी एक रो में दो, तो हो गया ना, लोअर ट्रायंगुलर अपर ट्रायंगुलर बन गया, अपर ट्रायंगुलर अपर ट्रायंगुलर बन गया ना, बस। हाँ, नीचे जीरोस आ गए सर, बस यहाँ पे आप फिर से इक्वेशंस लिख लो, राइट। तो ये एक्स मैट्रिक्स क्या था बेटा, now again get the equations, but ये रिड्यूस्ड इक्वेशंस है, इसे कहते हैं रिडक्शन फॉर्म। तो आप पहले इसको करोगे तो क्या होगा, पहला आपका मल्टीप्लाई आप कर दो, आप ये रिडक्शन कर रहे हैं ना, तो ये इसको इसको मल्टीप्लाई किया तो क्या मिला अपने को, पहला रो पहले कॉलम से, तो ये हो गया x one into x plus next one into y plus one into z is equal to यहाँ का पहला एलिमेंट विच इज सिक्स। पहली इक्वेशन वैसी ही रही सर, कोई बात नहीं, बाकी दो रिडक्शन हो रही है देखो, तो जीरो इंटू एक्स जीरो, ठीक है, माइनस फोर इंटू वाई तो माइनस फोर वाई, और zero into z zero is equal to minus twelve. तो यहाँ से आपका बहुत ही सिंपली y इक्वल टू थ्री आ गया। यही काम होता है हमारे रिडक्शन मेथड का, zero into x zero, zero into y, फिर माइनस नाइन इंटू जेड, तो minus nine z is equal to minus twenty seven, and this gives me z equal to three, right. तो अब एक्स और वाई आ गया सर, सॉरी वाई और जेड आ गया सर, तो now put in first equation, put in first equation, right, y equal to three, z equal to three, जो भी आया in equation x plus y plus z equal to six रखा आपने, तो ये देखो क्या आ रहा है, x plus three plus three equal to six, तो एक्स कितना आया, जीरो। जैसे ही एक्स जीरो आया तो बन गया हम हीरो। तो thus our answers are x zero, y three और जेड थ्री। सब लोग समझ रहे हैं रिडक्शन मेथड है क्या? All of you are we all getting reduction approach है क्या? तो जो भी इक्वेशन दिया है ना उसको आप अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर में कन्वर्ट करना है, जो भी आपको दिया है मैट्रिक्स, मतलब ए या ऐसे ऐसे लाने हैं, ठीक है, ऊपर भी ला सकते हो, नीचे भी ला सकते हो, कहीं भी ला सकते हो। तो यहाँ पे वही Elementary Transformation हम लगा सकते हैं, जैसे इसको जीरो करने के लिए हमने वैसे ही किया ना, जैसे हम स्टार्टिंग में Elementary Transformation कर रहे थे, इसको जीरो, वही स्टेप्स कि ये वन है क्या और ये दोनों जीरो आ सकते हैं क्या, राइट, वही स्टेप्स करना चाहिए आपको। अच्छा जीरो थ्री थ्री है, एक बार चेक कर लो भैया आंसर सारे है कि नहीं है। एक्स जीरो थ्री थ्री है ना, zero three three, yes, satisfy कर रहा है ना, यस। तो ऐसे हमारा तीन मार्क का ये सवाल बड़े आराम से हो जाता है। और इससे हमारे ना सारे अप्रोचेस क्लियर, सारे टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स क्लियर। कोई भी चीज़ डिफिकल्ट लग रही हो यही क्वेश्चंस फिर से करो, खुद से करके देखो, है ना, कैसे कैसे हो रहा है समझो, फिर से देखो, है ना, यूट्यूब पर है हम, थोड़ा पीछे जाके फिर से देख सकते हो।
ठीक है बेटा, so this is our answer. ऐसे करेंगे तो तीन चार मार्क मिल जाएंगे। अच्छा, इसमें ना एक और टाइप ऑफ एग्जाम्पल आते हैं जहाँ पे आपको वर्ड प्रॉब्लम दिया होता है, मतलब इक्वेशन नहीं दी है, इक्वेशन बनानी पड़ेगी, राइट। तो this is one of the example जो हमें एग्जाम में आता है चार मार्क के लिए ना। यहाँ पे ऐसे ही होता है, एक क्वेश्चन चार मार्क के लिए आता है और एक क्वेश्चन दो मार्क के लिए आता है, ऐसे करके छह मार्क का ये चैप्टर है। तो चार मार्क का क्वेश्चन कौन सा हो सकता है? मोस्ट प्रोबेबली ये, या फिर Elementary Transformation, राइट, ये चार मार्क का क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पे देखो, आप एक बार पढ़ोगे तो क्या बोल रहा है, three numbers are added, their sum is two, two times the second number is subtracted from sum of first and third, we get three. अच्छा ठीक है, तो फाइंड द नंबर्स। तो हम स्टार्ट करते पहले let the numbers be X Y Z ना, पहला नंबर एक्स है, दूसरा नंबर वाई है, तो let this be the three numbers. अब इनको इक्वेशन में लाना पड़ेगा। If three numbers are added their sum is two, मतलब पहली इक्वेशन क्या होगी, तीनों को ऐड किया तो सम टू है। इक्वेशन ना देते हुए हमें बनाना पड़ेगा, बाद में पूरा स्टेप्स करना है। टू टाइम्स सेकंड, मतलब टू टाइम्स सेकंड यानी two times Y is subtracted from sum of first and third. अच्छा, तो फर्स्ट और थर्ड का सब सम, उससे आपने सब्ट्रैक्ट किया इसको। फिर से पढ़ो है ना, क्योंकि ये बहुत अच्छा लाइन है, आपको बहुत आराम से बहुत अच्छे से समझना है इसको। ठीक है, two times of second number, two times of second number मतलब टू टाइम्स ऑफ वाई, किसमें सब्ट्रैक्ट हुआ? Sum of first and third. पहले और तीसरे के सम में से आप टू टाइम्स ऑफ वाई करोगे, तो एक्स प्लस जेड में से आपने वाई को सब्ट्रैक्ट किया, टू टाइम्स ऑफ वाई को सब्ट्रैक्ट किया, तो वी गेट एट। ये है हमारा। तो इसको अगर आपने ठीक से लिखा तो ये इक्वेशन क्या होगी, हमेशा पहले एक्स का टर्म, बाद में वाई का टर्म, फिर जेड का टर्म। तो this is our equation number two. हमेशा पहले एक्स का टर्म, फिर वाई का टर्म और फिर जेड का टर्म, हमेशा। फिर next, three times of first number is added to sum of second and third. Three times of first मतलब three x is added to sum of second and third, we get four, है ना। बार बार पढ़ लो, अगर कोई भी चीज लग रही हो तो। Three times of first number मतलब three x added to second and third, तो वी गेट फोर। तो these are the three equations. आगे इक्वेशंस है ना, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। और अब हम काम कर सकते हैं जो हमें करना है। ठीक है, yes. So these are the three equations जो हमें मिल चुके हैं। अब मुझे यहाँ से फाइंड द नंबर्स मतलब एक्स वाई जेड निकालना है, तो हम वही स्टेप्स करेंगे। ए मैट्रिक्स पहले, हियर ए मैट्रिक्स, कोफिशिएंट वाला मैट्रिक्स क्या है यहाँ, वन वन वन। यहाँ पे क्या है, तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ पहले एक्स फिर वाई फिर जेड, क्योंकि गलती नहीं होगी, अगर ये लिया तो गलत हो जाएगा। तो वन माइनस टू वन और तीसरा three one one. X matrix तो पता ही हमें है ना, एक्स वाई जेड फिर भी लिख लेना चाहिए क्या, हाँ। और बी मैट्रिक्स एट एट फोर, तो ये एट, सॉरी एट एट फोर नहीं ना, पहले वाले में टू है, फिर एट है और फिर फोर है, ठीक है, तो टू एट फोर, ठीक है, तो ये टू, ये एट और ये फोर। अंडरस्टूड? नाउ सर कौन सा मेथड यूज करूँ? ये आपके ऊपर है, कोई भी मेथड यूज कर सकते हो। इनवर्स थोड़ा सा बड़ा लगता है ना, यस, तो हम लोग क्या करेंगे, रिडक्शन यूज करेंगे, राइट ना। यहाँ कुछ भी नहीं दिया है कि कौन सा करना है, तो कौन सा बेटर रहेगा हमारे लिए, रिडक्शन ही बेटर रहेगा। एक्स को भी एक्स ही रखते हैं, टू एट फोर। अब रिडक्शन में क्या करना है, थोड़ा सा एलिमेंट्री करना है सर। यहाँ जीरो कैसे लाऊँगा, यस बहुत बढ़िया, रो टू को चेंज करते हैं, रो वन से सब्ट्रैक्ट करते हैं। अच्छा यहाँ पे भी जीरो साइमल्टेनियसली ला सकते हैं क्या? यस कर लो। रो थ्री को थ्री टाइम्स ऑफ रो वन, सिर्फ रो वन का ही यूज करो, थ्री टाइम्स ऑफ रो वन, ताकि वो भी जीरो आ जाए। चलिए एक साथ कर रहा हूं मैं दोनों, कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं, ठीक है। अब इस x को तो एक्स वाई जेड लिख दो, और यहाँ पे रो वन चेंज हो रहा है क्या? नहीं, तो रो वन वैसे ही रहेगा, one one one. Row two minus row one, one minus one zero, row two minus row one this is minus three, row two minus row one this is again zero. बहुत बढ़िया। अब नेक्स्ट रो थ्री को हम थ्री टाइम्स ऑफ रो वन से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, zero, one minus three times of this minus two, one minus three times of this minus two. बहुत बहुत बढ़िया। और अब आगे यहाँ क्या होगा, तो row one as it is, row two minus row one, तो एट माइनस टू कितना हो गया, सिक्स। अभी row three minus three times of, तो आप रफ में कर लो, four minus three times of row one, तो कितना है, minus two. Very good, very nice. सब लोग समझ रहे हैं क्या? Should I repeat this? Sir एक साथ कर सकते हैं? हाँ कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि रो वन यूज कर रहे हो ना दोनों में। यस, स्टेप्स कम हो जाएगी ना, यस सर, बट आराम से अच्छे से करना है। तो row two minus row one zero, row two minus row one minus three, row two minus row one zero, this minus three times, this minus three times, this minus three times, this minus this, this minus three times. ठीक है, सब बराबर है सर, चेक करते रहना चाहिए। अब हो गया रिडक्शन, तीन जीरो आ गए ना, इनफ है, एक रो में दो जीरोज है, एक रो में एक जीरोज है, इनफ है। अब आप क्या करो, रीराइट द इक्वेशंस। तीन जीरो दिख गए ना आपको, तो रीराइट द इक्वेशंस। पहली इक्वेशन क्या होगी, जब आप इनसे मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो first equation becomes x plus y plus z is equal to two, एकदम सेम आई है सर, यस, है ना, पहला पहले से मल्टीप्लाई, दूसरा दूसरे से मल्टीप्लाई, तीसरा तीसरे से मल्टीप्लाई, ये आंसर पहले का। फिर zero into x minus three into y, तो ये हो गया माइनस थ्री इंटू वाई, और जीरो इंटू जेड जीरो ही हो गया, तो इक्वल टू सिक्स। तो यहाँ से वाई की वैल्यू मेरी सीधी सीधी आ गई माइनस टू। फिर third equation sir, yes, zero into x minus two into y, ठीक है, थर्ड इक्वेशन हो गया मेरा minus two into y minus two into z, ना, minus two into y minus two into z, क्योंकि पहला पहले से मल्टीप्लिकेशन आता है ना सबको, this is equal to minus two.
राइट। आप डिवाइड बाय माइनस टू भी कर सकते हो, तो ये क्या होगा, y plus z is equal to one, ठीक है। ये हमारी इक्वेशन है, तो ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन और तीसरी। So now we can directly use this three equations, reductions हो गए हैं, तो आप पुट कर सकते हो values and get the answer. तो now put y equal to two minus two in the equation, तो minus two plus z equal to one, तो यहाँ से z कितना आया, थ्री आ गया, आ गया। अब y और z आ गया, तो let us put in equation x plus y plus z equal to two. तो x का वैल्यू पता करना है, y का वैल्यू माइनस टू है, z का वैल्यू थ्री है, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या आ रहा है x, आप देखोगे x से आता है वन, ठीक है। So thus our answer is x equal to one, y equal to minus two and z equal to three. This is our answer. Right, एक बार चेक कर ले कि हमारी इक्वेशंस जो है वो सही है क्या इस पे। तो वन माइनस टू और थ्री दिया है ना आपने, तो जो हमारी इक्वेशंस है are they satisfying, one minus two और थ्री, देखो वन माइनस टू और थ्री यस, वन माइनस टू और थ्री यस, वन माइनस टू और थ्री यस, है ना, सेटिस्फाई कर रही है इक्वेशंस को। तो समझे आप, है ना। तो जब भी वर्ड प्रॉब्लम आता है एक स्टेप एक्स्ट्रा हो गया, वो एक्स्ट्रा स्टेप क्या है कि आपको इसको समझना पड़ेगा और इक्वेशंस बनानी पड़ेगी। और जब आप इक्वेशंस बनाते हो तो हमेशा X Y Z, X Y Z, ऐसे नहीं कि जो दिया है उसी फॉर्म में, ये हमारी बराबर की इक्वेशन है। फिर सब सेम फॉर्मूले सेम मेथड। तो आपको समझ में आ गया कि जब भी मुझे इनवर्स निकालना हो तो Adjoint is better method, right. जब भी मुझे इक्वेशन सॉल्व करनी हो तो कौन सा अप्रोच अच्छा है, method of reduction. Yes, smile आ गई आपके चेहरे पे, बहुत बहुत बढ़िया। तो आठ क्वेश्चंस किए और सारे कॉन्सेप्ट्स खत्म। तो अब ये आपका होमवर्क, देखो आप कैसे करते हो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशंस, ठीक है। कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का भी एक और क्वेश्चन आ सकता है, तो कैसे करना है, राइट। तो यहाँ पे आपको कॉलम्स लगाने हैं, A inverse A into I, और आपको कॉलम्स का यूज करना है ना, ट्राई करिएगा, ठीक है। अगर नहीं आया तो बताइएगा मुझको, ठीक है। और एक और वर्ड प्रॉब्लम दे रहा हूँ मैं आपको एज अ होमवर्क, तो ये वर्ड प्रॉब्लम भी आप ट्राई करिएगा और आंसर दीजिएगा और खुद ही चेक कर सकते हैं कि सही है या नहीं है, जो इक्वेशन है उसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं है। तो चार मार्क के लिए बहुत पॉसिबिलिटी है आपको वर्ड प्रॉब्लम पूछा जाना जाए या Elementary Transformation पूछा जाना चाहे। तो ऐसा रहा ये हमारा one shot video on matrices. कैसा लगा आपको? जैसे भी लगा हो प्लीज़ कमेंट करिएगा, सर अच्छा लगा, बढ़िया लगा, ऐसे ही, या फास्ट लगा, राइट, डिफिकल्ट लगा, जो लगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया कि chapter में सिर्फ चार चीज़ें हैं। सबसे पहले इनवर्स निकालना, राइट, तो इनवर्स बाय Elementary Transformations, और हो सके तो इसको ऑप्शन में छोड़ना है अगर बाकी क्वेश्चंस अच्छे रहे, क्योंकि हमें बोर्ड में आते हैं ना ऑप्शंस, यस। बाय Adjoint अच्छा है, तो कुछ भी नहीं दिया तो हम Adjoint यूज करेंगे। फिर system of linear equation solve करना, राइट, इसमें भी दो मेथड है, एक है मेथड ऑफ इन्वर्जन इसमें मैं Adjoint ही यूज़ करता हूँ, लेकिन फिर भी ये बड़ा है तो बेटर मेथड क्या है, कुछ भी नहीं दिया हो तो मैं यूज़ क्या करूँगा, मेथड ऑफ रिडक्शन, ठीक है। कुछ भी नहीं दिया हो तो बेटर है रिडक्शन, क्योंकि सर थोड़ा छोटा होता है ना, कम मेहनत लगती है। बट इन्वर्जन भी सही है सर, है ना, वो भी कर सकते हैं हम। हमेशा A x equal to B से ही स्टार्ट करना है, बस इन्वर्जन में x equal to A inverse B वगैरह वगैरह आ जाता है, पता चल गया हमें। तो कितना छोटा सा टॉपिक है, बस चार कॉन्सेप्ट, ठीक है। और यहाँ पे हमें एक चार मार्क का क्वेश्चन आएगा, एक दो मार्क का आएगा, पूरे पूरे छह मार्क्स हमारे कंप्लीट। मजा आ गया, रिवाइज हो गया सारा। और जो पहली बार पढ़ रहे थे आपके भी कमेंट चाहिए कि यार पहली बार पढ़ने से भी समझ में आया या नहीं आपको सारा, ठीक है। बहुत बहुत बढ़िया बच्चों। जितने लोग डिटेल में चैप्टर्स पढ़ना चाहते हैं ना, वो मुझसे Safal Batch में, मतलब यूट्यूब पे लाइव जुड़ सकते हैं। हाँ, कब सर? यूट्यूब पे live daily Monday to Friday, है ना, नाइन पी एम को मैं रोज क्लास लेता हूँ, राइट। तो आप जुड़ सकते हो वहाँ पे। और अभी हम इंटीग्रेशन पढ़ रहे हैं तो आप इंटीग्रेशन पढ़ सकते हो एकदम आराम आराम से, सारी एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं, राइट। तो जो चल रहा है अभी। और सैटरडे को आपको ये One Shot मिल जाता है, और संडे को आपको क्विज भी मिल जाती है ऑन GanitAnk ऐप। ऐप की लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। तो ऐसे हम पूरा तरीके से आप फ्री में पूरा सिलेबस पढ़ सकते हो मेरे साथ साथ। तो जुड़ जाइए बच्चों अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो। चलो आज के लिए इतना ही, thank you. अभी तक लाइक नहीं किया कर लो, शेयर कर लो अपने फ्रेंड्स के साथ, सबका फायदा होना चाहिए ना, सबका भला होना चाहिए, राइट। दुआएं मिलेगी तो मार्क्स अच्छे मिलेंगे, ठीक है। दुआएं लेते रहो, तो शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो अगर नहीं किया हो तो। Bye bye, take care.